नमस्कार दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे किरण सामान्य ज्ञान के बारे में। तो याद रखिए ये लास्ट आपका टॉपिक बचता है खेल कूद। इस इसे ख़त्म करने के बाद आपकी पूरी बुक्स कंप्लीट हो चुकी है। तो हम लोगों ने भारत का इतिहास, विश्व का इतिहास, भारतीय कला एवं संस्कृति, भारतीय राज्य व्यवस्था और संविधान, फिर बहु भूगोल, उसमें फिर चाहे भारत का हो फिर चाहे विश्व का हो, पूरा कवर किया हुआ है। इस भूगोल के लिए मैं बार बार बोल रहा हूँ कि यहाँ मत पढ़ना, अगर नहीं पढ़ना है आपको तो मत पढ़ना, लेकिन जो मैप्स पढ़ाया गया है पूरा मैप्स के नाम से जो प्लेलिस्ट सूची में बनी हुई है वहाँ आप लोग देख लें, क्योंकि अगर उसे कवर कर लेते हैं तो मुझे लगता है कि अस्सी परसेंट तक, पचहत्तर से अस्सी परसेंट तक आपकी भूगोल कवर हो जाएगी, क्योंकि बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ाया गया है। विश्व का पूरा भूगोल वहीं से पढ़ें आप लोग, ठीक है, क्योंकि मैप्स का सहारा लेकर पूरा बताया गया है, तो आपका क्वेश्चन गलत नहीं हुआ। उसके बाद हम लोगों ने अर्थव्यवस्था देखी थी, उसके बाद सामान्य विज्ञान, इसमें सभी फिर चाहे भौतिक विज्ञान हो, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, जंतु विज्ञान, कृषि एवं पशुपालन विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, ये सभी देखे हम लोग ने। फिर आपकी विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के बारे में जाना है, कंप्यूटर के बारे में जाना है। तो कंप्यूटर के बारे में एक ही सजेशन है मेरा कि जो हम लोगों ने बात किए थे अभी कंप्लीट कंप्यूटर क्लासेस के नाम से प्लेलिस्ट सूची है, उसे कवर कर लें। उसमें आपके पंद्रह अध्याय पढ़ाए गए हैं और करीब चौबीस के करीब तेईस चौबीस आपके मॉक टेस्ट लगवाए गए हैं, जिनमें आपके पंद्रह सौ के हज़ार पंद्रह सौ क्वेश्चंस होंगे कम से कम, उतना कवर कर लीजिए। उसके बाद आपको कंप्यूटर के लिए नहीं पढ़ना पड़ेगा। अगर लिखित में आता है तब भी आप सॉल्व करने की स्थिति में होंगे, और अगर ऑब्जेक्टिव रूप में आता है तब भी आप आंसर देने की स्थिति में पहुंच जाएंगे। फिर उसके बाद पारंपरिक सामान्य ज्ञान, जैसे भारत के पुरस्कार हो गए, ज्ञानपीठ पुरस्कार, इसमें सरस्वती पुरस्कार, प्रमुख व्यक्ति, इस तरह के जो भी सामान्य ज्ञान है आपका उसके बारे में भी बता दिया गया है बहुत अच्छे तरीके से। अब बचता है हमारा खेलकूद, तो इसमें क्या-क्या पढ़ेंगे ये देखने से पहले हम बता दें आपको कि आप अगर इस बुक्स को आपके पास मिल रही है कहीं आसपास तो इसे खरीद लें। मैं इतना कहता हूँ कि अगर आप इसे कंप्लीट कर लेते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि आपका क्वेश्चन कोई छूटेगा, क्योंकि बहुत बढ़िया लिखी गई है। फिर चाहे आपका SSC, Bank, Railway, इस तरह की कोई भी एग्जाम हो या, या फिर स्टेट PCS हो, आप काफ़ी हद तक स्टेट PCS प्रीलिम्स भी, प्रीलिम्स भी इससे निकाल सकते हैं। तो अच्छे से पढ़ लीजिए, पूरा कवर कर लीजिए, और हज़ार बुक्स पढ़ने की बजाय आप लोग एक ही बुक्स पढ़िए, तब आप, मुझे लगता है कि आप क्वेश्चन सॉल्व करने की स्थिति में अच्छी तरीके में पहुंच जाएंगे।
मैं देखता हूँ क्योंकि आप लोग क्या करते हैं कि एक क्लास आपने यहाँ पढ़ लिया, एक घंटा वहाँ पढ़ लिया, एक घंटे वो बुक्स पढ़ ली, वहाँ से मटेरियल। देखिए एक जगह पकड़िए कहीं से भी पूरा मटेरियल यानी कि सिविल सिलेबस जो भी है जिस भी एग्जाम का है उसे कवर करने की कोशिश कीजिए। इसीलिए तो हमेशा बोलता हूँ मैं कि एक हाथ में आपके क्वेश्चंस पेपर होने चाहिए पुराने और एक हाथ में आपका सिलेबस होना चाहिए उस परीक्षा का। पहले इसे पूरा कंप्लीट कर तो लीजिए, उसके बाद ही तो आप कहीं जाएंगे। लेकिन मैं क्या देखता हूँ कि आपने, चलिए सिविल सर्विस की बात कर लेता हूँ, उसमें क्या कहता है कि एक आपने दृष्टि ias से नोट्स ले लिए, फिर उसके बाद ध्येय ias से, फिर आपने किसी बाजीराव, फिर आपने किसी और कोचिंग से, इस तरह से आप नोट्स नोट्स तो रख लेते हैं गट्ठी बनाकर अपने पास, लेकिन पढ़ते कोई भी नहीं। इसका बजाय आप लोग इकट्ठा करने की बजाय एक कोचिंग को पकड़िए, और आप जानते हैं कि कोचिंग कुछ नहीं देती हैं, बस आपको मार्गदर्शन दे देंगी और आप खुद पढ़िए। आज तक कोचिंग के भरोसे कोई सिलेक्शन नहीं पाया पाया है, याद रखिए। तो आप लोग अपना खुद आपके हाथ में, आपको कोचिंग की क्या ज़रूरत है। अब आप YouTube पर खुद देख रहे हैं, इतनी अच्छी अच्छी क्लासें दी जा रही हैं, तो आप सिलेबस निकालिए, उस सिविल सिलेबस को पूरा कंप्लीट कर लीजिए, बस कहीं से भी मटेरियल जोड़िए, एक बढ़िया नोट्स बना लीजिए, जितना भी सिलेबस उसमें दिया गया उसे पूरा कंप्लीट करके उसके बाद उसे एक दो बार दोहरा लीजिए, आपका कंप्लीट हो जाता है। अब NCERT आप कौन पढ़ाएगा, आपको क्या बताएगा, उसमें पढ़ना तो आपको ही पड़ेगा, एक से दो बार पढ़ेंगे आपको खुद मालूम चल जाएगा कि, कि नोट्स बनाने की ज़रूरत किस सब्जेक्ट में और क्या-क्या हमें नोट्स में लिखना है। और हम क्या करते हैं कि अधिकतर लोग क्या करते हैं, दूसरे के नोट्स ले लेते हैं। जैसे मुझे पता है कि एमपी का क्या-क्या, एमपी में मुझे मालूम है, एमपी का हूँ अगर मैं, या फिर यूपी का हूँ मैं, या बिहार का हूँ, चलिए बिहार का हूँ तो मुझे मालूम है कि बिहार में क्या-क्या है और मुझे आ रहा है, वो तो मैं नोट्स में क्यों लिखूँगा। आप ही सोचिए, जो मुझे पता है वो मैं नोट्स में कवर क्यों करूँगा। अगर कवर करना ही तो फिर पूरी बुक्स कवर कर लीजिए ना, समझ रहे हैं। तो किसी के नोट्स बन लेकर मत पढ़िए, आप अपने नोट्स बनाइए। हो सकता है टाइम लगेगा बनाने में, लेकिन उससे आपके दिमाग में बहुत कुछ मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो आप नोट्स मत बनाइए, मैं बार-बार बोल रहा हूँ। वो कहावत है ना कि किसी के रास्ते, किसी के बनाए रास्तों पर हम चल तो सकते हैं, लेकिन मंजिल कभी नहीं मिल सकती हमें। तो अपने रास्ते बनाइए और अपनी मंजिल तक पहुंचिए, यही बोलूँगा मैं, ठीक है। और बार-बार बोलते रहते हैं, मैं देखता रहता हूँ फेसबुक, सोशल मीडिया, इस पर किसी ने बोला पच्चीस रुपये में नोट्स, किसी ने बोला पाँच हज़ार में नोट्स, आप तुरंत नीचे कमेंट देने लग जाते हैं कि मुझे चाहिए, मुझे चाहिए सर। मेरे पास तो सभी कोचिंगों के नोट्स पड़े हुए हैं, अगर ऐसा है तो मैं ही दे दू-, दे दूंगा बिल्कुल फ्री में, मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस कुछ दिन रुक जाइए, मैं दृष्टि के भी दिला दूंगा, ध्येय के भी दिला दूंगा, कौटिल्य की भी दिला दूंगा, सभी कोचिंगों के दिला दूंगा। कुछ दिन का टाइम दीजिए मुझे, क्योंकि मैं फ़ोटोकॉपी नहीं करवा पा रहा हूँ। स्कैनर कोई ऐसा दोस्त मिले, लड़का मिले कोई कि जो पूरे नोट्स का स्कैनर कर दे, पीडीएफ में बदल दे, मैं खुद दे दूंगा।
और मेरे देने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा तुम्हें, पढ़ना तुम्हें है, नोट्स तुम्हें बनाना है। अब आप समझ सकते हैं कि अब एक किरण सामान्य ज्ञान, किरण सामान्य ज्ञान की बुक्स कवर कर ली है हम लोगों ने। अब इसमें से आपको नोट्स बनाना है, कोई दूसरा बना के दे देगा आपको समझ में भी नहीं आएगा। तो किसी के नोट्स मत पढ़िए, बार बार मैं एक ही शब्द बोल रहा हूँ, क्योंकि नहीं होगा, कभी भी सिलेक्शन नहीं होगा। दो से चार साल अपने माँ बाप को जो भी है बेवकूफ़ बनाओगे, लेकिन एक दिन तुम ही बेवकूफ़ बन जाओगे। हम सोचते हैं कि अब कोरोना वा वायरस जब से आया हुआ है, कई बच्चों के दिन सही हो गए हैं। वो बोल रहे हैं अरे वो मेरा पेपर नहीं हो पा रहा है। तुम्हारी औकात क्या थी तुम खुद जानते हो, लेकिन नहीं बता पा रहे हो तुम लोग। अगर तुम्हारी तैयारी होगी तो आगे भी हो तो हो जाएगा, अभी आने वाले हैं और पेपर, तब भी तो हो जाएगा सिलेक्शन। तो आप अपना ख्याल रखिए अच्छे से और पढ़ते रहिए, ठीक है। वरना आज से दो साल चार साल माँ बाप से झूठ बोल लोगे, पाँच साल बाद सामने तो आएगा रिजल्ट कि नहीं आएगा। और लास्ट में आप अपने ही को धोखा देंगे, क्योंकि माँ बाप का कर्तव्य होता है पैसा लगाना, खर्च करना, उसके बाद रिजल्ट देना आपका काम होता है। और नहीं देते हैं तो माँ बाप तो निपट जाएंगे, एक समय के बाद वो अपने आपको सब कुछ करवा देंगे, उसके बाद छोड़ देंगे आपको कि जाइए, ठीक है। तो आप खुद चलिए, एक ना एक दिन आपको खुद अपनी गलतियाँ एहसास हो जाएगा। और याद रखिए, जो भी गलती होती है उसे सीधा सा एक्सेप्ट कर लीजिए ना। अब ये क्या कहने का मतलब है कि एक नंबर से छूट गया, दो नंबर से मैं फेल हो गया, फेल हो गया मतलब हो गया, मैं नहीं हो रहा है सिलेक्शन, मेरा कुछ गलती है इसलिए नहीं हो रहा है। ऐसे शब्द यूज करिए, मतलब कि अपनी ज़िंदगी में सच्चाई से तो परिचित रहिए, समझ रहे हैं। मैं देखता हूँ कि कोई बोल रहा है अरे मेरे लिए वो परिवेश नहीं मिला है, वो पढ़ने के लिए ये नहीं मिला है, वो नहीं मिला है। क्या नहीं मिला है? और नहीं मिला है तो किसे सुना रहे हो तुम? क्या सामने वाला दे देगा? नहीं ना। तो आपको खुद कवर करना है, मेहनत करते रहिए, कुछ ज़्यादा कुछ नहीं है। अगर थोड़ा भी मेहनत करते रहते हो तो आराम से सिलेक्शन हो जाता है। और अपना सिलेबस कंप्लीट रखिए, सिलेबस अपने पास रखिए, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि बहुत दिनों से कि लोग पढ़ तो रहे हैं, लेकिन एक जगह से उन्होंने हिस्ट्री पढ़ ली, दूसरी जगह से पॉलिटी पढ़ ली। ठीक है, पढ़िए इस तरह से, लेकिन उस सिलेबस को तो कंप्लीट कर लीजिए, उसमें एक एक शब्द दिया गया है उसे तो कंप्लीट करिए, ठीक है। इससे क्या होगा कि आप सही राह पर चल पड़ेंगे। वरना मैंने बताया था ना कि इससे ज़रूरी है क्या-क्या पढ़ना है, इससे ज़रूरी है कि क्या नहीं पढ़ना है हमें। अगर आपको पता चल जाए कि क्या नहीं पढ़ना है तो सिलेक्शन बेहतर तरीके से पा पाओगे आप लोग। क्योंकि हज़ार लड़के देखता हूँ मैं, लाखों लड़के देखे कि नोट्स इकट्ठे कर लिए उन्होंने हर कोचिंग से, हर स्टूडेंट से। तो ऐसा नहीं होता है सिलेक्शन फोटो खिंचाने से या फिर नोट्स इकट्ठे करने से, ना तो कभी सिलेक्शन हुआ है किसी का और ना ही होगा।
और दूसरे जब फेल हो रहे हैं तो उनसे सीखते रहिए कि आखिर क्या गलती हो रही है उनसे। मैं तो सोचता हूँ कि सफल होने वालों से फेलियर से ज़्यादा हमें मोटिवेट हो, मिलता है और हमें कुछ सीखने को भी मिलता है फेलियर जो अपनी ज़िंदगी में हुआ है, क्योंकि सफल वही बताता है जो सच होता भी है नहीं भी होता है, लेकिन फेलियर को वो सभी अनुभव होते हैं जिसकी वजह से वो फेल हुआ है। वरना आप ही सोचिए कि पहली बार आप सक्सेस हो जाएं तो आपको क्या पता चलेगा कि फेलियर होता क्या है। आप अपना आइडियल पर्सन किसी को भी मानते रहिए, लेकिन नोट्स लेकर उसके कभी मत पढ़िए, ठीक है। आप अपने नोट्स बनाने की कोशिश कीजिए और NCERT को आप दो से चार बार पढ़ेंगे, आपको खुद पता चल जाएगा कि नोट्स बनाने की क्या ज़रूरत है, कहाँ से नोट्स बनाना है। जो भी बुक्स पढ़ते हो आप लोग, एम लक्ष्मीकांत पढ़ते हो, उसमें आपको पता चल जाएगा, एक से दो बार पढ़िए तो पहले सही, उसके बाद खुद पता चल जाएगा कि क्या हमें ज़रूरत पड़ रही है नोट्स बनाने की या नहीं पड़ रही है। तो इसमें हम लोग खेल कूद में बात करेंगे, प्रमुख खेल देखेंगे, खिलाड़ी, कप और ट्रॉफियाँ देखेंगे, ओलंपिक खेल देख लेंगे, राष्ट्रमंडल खेल देख लेंगे, फिर उसके बाद हम लोग एशियाई खेल देख लेंगे, एशियाई खेल देखेंगे, भारत के प्रमुख स्टेडियम भी देख लेंगे और विश्व के प्रमुख क्रिकेट स्टेडियम देख लेंगे। इनसे क्वेश्चंस आपके अधिक पूछे जाते हैं, ठीक है। तो काफ़ी हद तक मैं अपडेट कर दूंगा और बाकी आप लोग करंट से जुड़े रहिए तो आपको पता चलता रहेगा, ठीक है। चलिए तो बात करते हैं प्रमुख खेल, खिलाड़ी, कप और ट्रॉफियाँ। क्रिकेट क्या है? क्रिकेट। क्रिकेट का संबंध स्कॉटिश खेल कैट एंड डॉग से है, जिसे तेरहवीं शताब्दी में hand in hand hand out कहा जाता था। क्या कहा जाता था? Hand in hand hand out कहा जाता था। जिस तरह क्रिकेट आज खेला जाता है उसकी उत्पत्ति इंग्लैंड के दक्षिण पूर्व प्रांत में हुई थी। कहाँ हुई थी? दक्षिण पूर्व प्रांत में हुई थी। ऑक्सफोर्ड के खेल विशेषज्ञों के अनुसार पहली बार क्रिकेट कैंट, कैंट में सन तेरह सौ में खेला गया था। ये हैम्बलडन क्लब, जिसकी स्थापना सत्रह सौ पचास में हुई थी, ने बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान क्रिकेट में दिया है। तो कई बार पूछ लेगा आपसे कि हैम्बलडन जो क्लब है इसकी स्थापना कब हुई थी? सत्रह सौ पचास में। इसका स्थान मैरीलेबोन क्रिकेट क्लब एमसीसी ने ग्रहण किया।
जिसका मुख्यालय लॉर्ड्स लंदन में है। कहाँ है? लॉर्ड्स लंदन में। 1873 में इंग्लैंड में ऑफिशियल काउंटी चैंपियनशिप शुरू हुआ, जो कि बाद में अंतर्राष्ट्रीय खेल बन गया। Imperial imperial cricket conference ICC की स्थापना 1909 में की गई। कब? 1909 में की गई। ऑस्ट्रेलिया तथा इंग्लैंड के बीच पहला ऑफिशियल मैच 1877 में खेला गया। 1856 में इंपीरियल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस का नाम बदलकर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट कॉन्फ्रेंस कर दिया गया। भारत में क्रिकेट की शुरुआत अंग्रेजों द्वारा 18वीं शताब्दी में की गई थी। कब? 18वीं शताब्दी में। सर्वप्रथम 1886 में भारत की एक पारसी टीम ने इंग्लैंड का दौरा किया था। सन 1935 में कई फ्रेंचों एच डी ग्रांट, गोवन और ए एस डी के प्रयास से भारत में राष्ट्रीय चैंपियनशिप रणजी ट्रॉफी की शुरुआत कब? 1935 में। भारत ने अपना पहला आधिकारिक मैच 1932 में इंग्लैंड के विरुद्ध खेला था। राष्ट्रीय खेल ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड का है क्रिकेट। राष्ट्रीय खेल है ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड का। याद रखिए, जैसे ही ये खत्म होगी बुक्स, हम आपको हज़ार हज़ार क्वेश्चन सभी सब्जेक्ट के करवा दूंगा सॉल्व। तो इससे ये होगा कि मुझे लगता है कि इतना अगर आप कवर कर लेते हैं तो कोई भी क्वेश्चंस नहीं छूटेगा यार, समझ रहे हैं आप लोग? क्योंकि खेल से संबंधित आपने पूरे बुक्स पढ़ लिए, अब आपको पता तो होना चाहिए कि क्वेश्चंस इस तरह से भी बनते हैं। तो हज़ार पंद्रह सौ आप क्वेश्चंस लगा लेंगे तो मुझे नहीं लगता है कि आप फिर आपसे कोई क्वेश्चंस गलत होगा। केमिस्ट्री देखा होगा आपने और उसका भी देखा होगा आपने, बायोलॉजी का एक हज़ार के एक हज़ार ग्यारह सौ के करीब क्वेश्चंस पूरे लगवा दिए हैं मैंने। और आपने देखा होगा कि उसका कंप्यूटर का हज़ार बारह सौ, और मध्य प्रदेश का देखा होगा कि पच्चीस तीस टेस्ट उसके भी लगा दिए हैं एम पी जी के के। तो बने रहिए अच्छे से। और मुझे नहीं लगता है यार कि तुम लोगों को पैसे खर्च करने की ज़रूरत पड़ती होगी सामान्य ज्ञान के लिए। और यार जो भी हुआ करे तुम फेसबुक पेज पर मैसेज किया करो ना, मेरे पास जो सुविधा होगी मैं दूंगा। समझ रहे हैं कि अगर मेरे पास है जितनी क्षमता है मेरी, मैं उतना दे सकता हूँ, ठीक है। शब्दावली ऐसे rubber bells, bat, dead ball, extra fine leg, wicket, wicket keeper. क्या है? Wicket keeper. Square leg, gully, mid off, mid on, mid wicket, batsman, bowler, fine leg, short leg, slips, cover, extra cover, third man, googly, off spin, leg spin, chinaman, flight, in swing, out swing, reverse swing, bumper, beamer, Foot das, short pitch, wide, no ball, over, over the wicket, played, round the wicket, maiden, wise, wide ball. ये भी शब्द पूछ लेता है कि ये किससे संबंधित है, क्रिकेट से, हॉकी से, इस तरह से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में भी पूछ लेता है आपका कई बार, ठीक है। और याद रखिए, मुझे किरण सामान्य ज्ञान की बुक्स किसी दोस्त ने मुझे बताई कि बढ़िया बुक्स है, फिर कई बच्चे भी बोल रहे थे कि ये बुक्स सर करवाना है करवाना है, तो मैं से मैंने इसीलिए करवाई, आप लोगों के ही लिए ख़रीद का लाया, फिर उसकी वो करवाया, स्कैन करवाई, उसके बाद आप लोगों को इस तरह से पढ़ाया गया है। आप समझ रहे हैं, मुझे आप लोगों से कुछ नहीं चाहिए, आज की छोड़िए तुम, मेरे अंदर जब तक क्षमता है तब तक मैं कुछ दिन और रुक जाइए, मैं एम लक्ष्मीकांत की पीडीएफ पूरी दे दूंगा, इसकी भी दे दूंगा, और भी जो भी हो। मुझे एक ही डर रहता है कि कोई बस ये ना कहे कि मेरी बुक्स को तुम गलत तरीके से यूज कर रहे हैं। मुझे पैसे वैसे से कुछ नहीं लेना देना, ठीक है। लक्ष्मीकांत मुझे खुद चाहिए होती है तो मेरे पास रखी हुई है, और जो भी आप कह रहे हैं तो दृष्टि के नोट्स मैं करवा दूंगा, कंप्लीट आप लोगों को दे दूंगा। लेकिन बस इतना कोई मेरे ऊपर इस तरह का कोई वो ना उठाए उंगली कि मेरे नोट्स तुम दे रहे हो, फ्री में दे रहे हो, वरना मुझे कोई मत फर्क नहीं पड़ता है कि मेरा क्या है, ठीक है। Hit wicket, run out, stump out, bowled, catch, caught, foul, throw, over throw, pad, protection guard, helmet, catch, pitch, crease, not out, seam, shooter, slog over, umpire, innings, gloves, camp, boundary, over boundary, fielder, leg before wicket, LBW, short run, free hit, super over, Duckworth Lewis, DRS, जूता आदि। पता है इसलिए मैं बोल रहा हूँ उंगली उठाने का। अभी कुछ ही दिन पहले मैंने MPPSC के लिए कई लड़के बोले बच्चे की वो सर करवा दीजिए, पैसा नहीं है मेरे पास, ये नहीं है। मैंने टेस्ट सीरीज खरीदवा के आपकी, मैंने पैसे दिए उसके लिए, 2500 से 3000 रुपये दिए उसे कोचिंग वाले को। मैंने सभी नोट्स लिए और दे दिए सब बच्चों को, उसकी पीडीएफ बनवा के दे दिए उसके टेस्ट सीरीज। बाद में उसी कोचिंग वाले का मेरे पास फ़ोन आता है कि इस तरह से तुम मेरे नोट्स खरीद के दूसरे को दे रहे हैं, वो लोग फिर पैसे नहीं। यार एक आप बात सोचिए, हर किसी के पास पैसा नहीं होता है, हम भी समझ सकते हैं, तुम भी जानते हो, तो क्या फ़र्क पड़ता है। मैंने तो तुम्हें पैसे दे दिए ना उसके, मैं पीडीएफ बनाकर दूसरे को फ्री में तो दे रहा हूँ, मैं तो कुछ ले नहीं रहा हूँ, आप सोचिए। तो फिर बाद में वो बोला ऐसा ऐसा, तो मैंने बोला यार मैंने पैसे भी तो दिए थे, फिर जैसे तैसे माना, वरना इसीलिए बोलता हूँ मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस दूसरा मेरे ऊपर उंगली ना उठाए।
अब बात करते हैं संबंधित कप और ट्रॉफियाँ। राष्ट्रीय ईरानी कप, रणजी ट्रॉफी चैंपियन एवं शेष भारत, रणजी ट्रॉफी अंतर्राज्यीय क्रिकेट प्रतियोगिता, दिलीप ट्रॉफी क्षेत्रीय विकेट प्रतियोगिता, कूच बिहार ट्रॉफी 19 वर्ष से कम अंतर्राज्यीय प्रतियोगिता, C K Naidu trophy, Moinuddin gold cup, Sundar cup trophy, Cooch Behar trophy के उपविजेता को, रोहिंटन बेरिया ट्रॉफी अंतर विश्वविद्यालय, Vijay Hazare trophy junior zonal cricket प्रतियोगिता के लिए दिया जाती है, विजय मर्चेंट ट्रॉफी अंडर सोलह राष्ट्रीय क्रिकेट प्रतियोगिता में, बिज्जी ट्रॉफी जोनल क्रिकेट प्रतियोगिता, GD Birla trophy zonal cricket प्रतियोगिता, Boss trophy, Anthony de Mello trophy, Charmini Charminar challenge cup, Deodhar trophy, Indira Priyadarsan Darshini trophy, Escort cup. फिर आपका महिला क्रिकेट प्रतियोगिता, रानी लक्ष्मीबाई ट्रॉफी, शीश महल ट्रॉफी, बिजली ट्रॉफी। अंतर्राष्ट्रीय विश्व कप आपका विश्व कप उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ उनहत्तर एवं सॉरी उन्यासी, उन्नीस सौ तिरासी में प्रूडेंशियल कप, रिलायंस कप उन्नीस सौ सतासी, बेंसन एंड हेजेज कप उन्नीस सौ बानवे, बेल्स कप उन्नीस सौ छियानवे, Ashes cup Australia England test से श्रृंखला, सिंगर कप, हीरो कप भारत में, Asia cup, Sharjah cup, Sahara cup, ICC trophy, champion trophy, Texas cup, NatWest trophy, Coca Cola cup, Pepsi cup, Haworth cup, महिला विश्व cup, Frank Worrell trophy, Australia West Indies test श्रृंखला में, Trans Tasman trophy, Australia New Zealand test श्रृंखला, सीफेल्ड सीफेल्ड शील्ड ऑस्ट्रेलिया अंतर क्षेत्रीय प्रतियोगिता में, B N Z trophy Bharat New Zealand एक दिवसीय श्रृंखला में से संबंधित है, Currie cup, red strike cup. तो ये थी आपकी कुछ ट्रॉफी कप। अब बात करते हैं विश्व कप क्रिकेट में। तो सबसे पहले 1975 में आपका इंग्लैंड में खेला गया, इसमें आपका विजेता वेस्ट इंडीज रहा था और उपविजेता ऑस्ट्रेलिया। ये आपके आयोजक देश जहां हुआ है और ये विजेता हो गया और ये उपविजेता हो गया, ठीक है। तो इसमें अपना भारत का याद रखना है और जो चर्चा में रहते हैं उन्हें भी याद रखना है। जैसे हमारे पड़ोसी हो गए पाकिस्तान, इनके बारे में भी आप याद रखा करिए। उन्नीस सौ उन्यासी इंग्लैंड में हुआ, वेस्ट इंडीज जीता इसमें, इंग्लैंड उपविजेता रहा। उन्नीस सौ तिरासी में इंग्लैंड में हुआ, भारत इसमें विजेता रहा, वेस्ट इंडीज। तो सबसे पहले उन्नीस सौ तिरासी में भारत विजेता रहा था, ठीक है। उन्नीस सौ सत्तासी में भारत पाकिस्तान दोनों में हुआ, ऑस्ट्रेलिया इसमें विजेता रहा, इंग्लैंड उपविजेता। उन्नीस सौ इक्यानवे में ऑस्ट्रेलिया, इसमें पाकिस्तान विजेता रहा है, इंग्लैंड। तो यानी कि दोनों विश्व कप जीत चुके हैं, भारत भी और पाकिस्तान। उन्नीस सौ छियानवे में भारत श्रीलंका पाकिस्तान में हुआ, श्रीलंका इसमें विजयी रहा था।
और ऑस्ट्रेलिया उपविजेता। 1999 में इंग्लैंड में हुआ, ऑस्ट्रेलिया इसमें विजेता, पाकिस्तान उपविजेता। 2003 में दक्षिण अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया इसमें विजेता, भारत उपविजेता। 2007 में वेस्ट इंडीज में हुआ, ऑस्ट्रेलिया इसमें विजेता और श्रीलंका उपविजेता रहा था। 2011 में भारत श्रीलंका, श्रीलंका बांग्लादेश में, इसमें भारत जीता और श्रीलंका विजेता। 2015 में ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड, ये ऑस्ट्रेलिया में हुआ था, न्यूजीलैंड सॉरी ऑस्ट्रेलिया विजेता, न्यूजीलैंड उपविजेता। 2019 में इंग्लैंड में, इसमें आपका ऑस्ट्रेलिया सॉरी इंग्लैंड विजयी रहा और न्यूजीलैंड उपविजय। और 2023 में भारत में प्रस्तावित है, ठीक है। तो याद रखिए 2023 का 19 का। फिर से फिर है आपका विश्व कप टी ट्वेंटी 2007 में दक्षिण अफ्रीका में भारत विजेता, पाकिस्तान उपविजेता। 2009 में इंग्लैंड में पाकिस्तान विजेता और श्रीलंका उपविजेता। 2010 में वेस्ट इंडीज इंग्लैंड विजेता रहा, ऑस्ट्रेलिया उपविजेता। 2012 में श्रीलंका वेस्ट इंडीज में विजेता, श्रीलंका उपविजेता। 2014 में बांग्लादेश श्रीलंका इसमें विजेता, भारत उपविजेता। 2016 में भारत में वेस्ट इंडीज इसमें विजेता, इंग्लैंड कहाँ हुआ था? इंग्लैंड में। इसके बाद आपका 2018 के अगर टी ट्वेंटी की बात करें हम लोग, इसे 2016 में भारत में हुआ था, वेस्ट इंडीज इसमें विजेता, इंग्लैंड। 2018 में नहीं हुआ, 2020 में ऑस्ट्रेलिया में होना है। अब देखिए क्या है कि अभी आप समझ रहे हैं कि कोरोना वायरस चल रहा है, तो अभी चांस नहीं है, आगे होंगे तो अपडेट करते रहिए, ठीक है, अपडेट कर लेना अच्छे से। फिर आपका फुटबॉल। वैसे तो आधुनिक फुटबॉल की शुरुआत इंग्लैंड में हुई थी, किंतु पुराने ज़माने में यह विभिन्न रूप में पूरे संसार में खेला जाता था। थ्रिंग और डिबीटन डिबीटन द्वारा फुटबॉल के नियम बनाने का प्रयास किया गया। फुटबॉल का पहला नियम अठारह सौ बासठ में बना तथा इसी को अठारह सौ तिरसठ में फिर से सुधारा गया। तो याद रखिए पहला आपका अठारह सौ बासठ में बना। अठारह सौ तिरसठ में ही फुटबॉल एसोसिएशन ऑफ इंग्लैंड की स्थापना हुई और अठारह सौ चौंसठ में नए नियम बनाए गए। तो फुटबॉल एसोसिएशन ऑफ इंग्लैंड की स्थापना आपकी अठारह सौ तिरसठ में हुई थी। फुटबॉल का पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच इंग्लैंड और स्कॉटलैंड के बीच हुआ था। सात राष्ट्रों से मिलकर ने मिलकर 21 मई 1904 को फेडरेशन इंटरनेशनल फुटबॉल एसोसिएशन, जिसे आप लोग फीफा के नाम से जानते हैं, इसकी स्थापना की गई 1904 में। फीफा में सर्वप्रथम 1930 में उरुग्वे मॉन्ट मॉन्टवीडियो में वर्ल्ड कप फुटबॉल का आयोजन किया गया। इस वर्ल्ड कप को जो कि जूल्स रिमेट ट्रॉफी के नाम से जाना जाता है, जो कि फीफा के अध्यक्ष के नाम पर था, को ओलंपिक चैंपियन उरुग्वे ने जीता था। इसमें किसने? उरुग्वे ने।
भारत में फुटबॉल की शुरुआत ब्रिटिश सरकार द्वारा की गई। भारत ने सर्वप्रथम 1948 में ओलंपिक में हिस्सा लिया, जो इंग्लैंड में हुआ था। भारत ने 1956 में ओलंपिक खेलों में सेमीफाइनल में प्रवेश किया था। भारत ने प्रथम एशियाई खेल उन्नीस सौ इक्यावन में नई दिल्ली में प्रथम स्थान प्राप्त किया था। खिलाड़ियों की अगर संख्या बात करें तो ग्यारह, मैदान का आकार आपका लंबाई है इक्यानवे से 120 मीटर, चौड़ाई पैंतालीस से इक्यानवे मीटर। गोल पोस्ट की चौड़ाई की बात करें तो आठ गज और ऊंचाई जमीन से आठ फीट। पेनाल्टी स्पॉट की बात करें तो गोल लाइन से बाईस सॉरी बारह गज। गोल एरिया की बात करें तो छः गज, पेनाल्टी एरिया की अठारह गज, पेनाल्टी एरिया पर सर्किल पेनाल्टी स्पॉट से दस गज की त्रिज्या लेकर मध्य लाइन के बीच में सर्किल दस गज का त्रिज्या की त्रिज्या, अंदर वाले आयत की लंबाई बीस गज। फुटबॉल की परिधि सत्ताईस से अट्ठाईस इंच तथा वजन आपका सोलह औंस, तीन सौ छियानवे से चार सौ तैंतीस ग्राम। खेलने की अवधि की बात करें तो नब्बे मिनट, पैंतालीस पैंतालीस मिनट के दो भाग। संचालन रेफरी द्वारा होता है इसमें। शब्दा की अगर शब्दावलियों की बात करें हम लोग फुटबॉल में तो इसमें आपकी पूछ लेता है कि ये शब्दावली किससे संबंधित है। Midfield, centre, striker, pass, back pass, goalie, corner, forward, kick, direct kick, indirect kick, free kick, dribble, dribble, extra time, foul, goal, referee, linesman, scissors kick, banana kick, winger, sweeper, back, throw in, volley, touch line, send off, networks, tie breaker, sudden death, corner flag, corner kick, fist, first half, lob, tackle, sliding tackle, off side, hat trick, headball, chip, fair charge, four post booking, cross, kick off, goal kick, seeding, off marking, ball pass, through ball, ये सभी आपकी शब्दावली हैं इससे। कप और ट्रॉफियों की बात करें तो राष्ट्रीय अगर हम लोग देखें तो C D D C M trophy, Durand cup, Rovers cup, B V C Roy trophy junior राष्ट्रीय चैंपियनशिप में दिया जाता है। संतोष ट्रॉफी राष्ट्रीय championship, I F A shield, Subroto Mukherjee cup, Chakola gold cup, G B Raja memorial trophy, F A cup, Nam Ji trophy, Nizam gold cup, Vitthal trophy, ये राष्ट्रीय हैं। अंतर्राष्ट्रीय की बात करें तो विश्व cup, Jules Rimet Rimet trophy, Merdeka cup Asia में, Colombo cup, Bharat, Pakistan, Sri Lanka, Myanmar. Myanmar को आप लोग पहले बर्मा के नाम से जानते थे।
अगर हम इसके विश्व कप की बात करें फुटबॉल के, तो ये मेजबान देश हो गया, विजेता हो गया, वो विजेता और ये वर्ष जिसन में हुआ। तो 1930 में उरुग्वे में हुए हुआ, इसमें विजेता उरुग्वे रहा था, अर्जेंटीना उप विजेता रहा था, ठीक है। 1934 में हुआ इटली में, इसमें इटली विजेता रहा, चेकोस्लोवाकिया उप विजेता। 1938 में फ्रांस में, इसमें भी इटली उप विजेता रहा, हंगरी उप विजेता। 1950 में ब्राजील, उरुग्वे इसमें विजेता रहा, ब्राजील उप विजेता रहा। उन्नीस सौ चौवन में स्विट्जरलैंड, पश्चिमी जर्मनी इसमें उप विजेता रहा, हंगरी उप विजेता। उन्नीस सौ अंठावन में स्वीडन, ब्राजील में हुआ, स्वीडन में हुआ था, ब्राजील उप विजेता, स्वीडन उप विजेता। उन्नीस सौ बासठ में चिली, ब्राजील में हुआ था, चेकोस्लाव चिली में हुआ था, ब्राजील इसमें विजेता और चेकोस्लोवाकिया इसमें उप विजेता। उन्नीस सौ छियासठ में इंग्लैंड में हुआ, इंग्लैंड इसमें विजेता रहा, पश्चिमी जर्मनी इसमें उप विजेता रहा। 1970 में मैक्सिको में हुआ था, ब्राजील इसमें विजेता रहा था, इटली उप विजेता। उन्नीस सौ चौहत्तर में पश्चिमी जर्मनी, पश्चिमी जर्मनी विजेता रही थी, नीदरलैंड, नीदरलैंड्स इसमें उप विजेता। उन्नीस सौ अठहत्तर में अर्जेंटीना, अर्जेंटीना इसमें विजेता, नीदरलैंड्स उप विजेता। उन्नीस सौ बयासी में स्पेन में इटली इसमें विजेता, पश्चिमी जर्मनी इसमें उप विजेता। उन्नीस सौ छियासी में मैक्सिको में अर्जेंटीना इसमें विजेता, पश्चिमी जर्मनी इसमें उप विजेता। उन्नीस सौ नब्बे में इटली, पश्चिमी जर्मनी इसमें विजेता रही थी, अर्जेंटीना इसमें उप विजेता। उन्नीस सौ चौरानवे में अमेरिका में हुआ था, ब्राजील इसमें विजेता और इटली उप विजेता। उन्नीस सौ अंठानवे में फ्रांस में हुआ, फ्रांस विजेता रहा और ब्राजील उप विजेता। दो हज़ार दो में दक्षिण कोरिया और जापान में हुआ था, ब्राजील इसमें विजेता और जर्मनी उप विजेता। दो हज़ार छः में जर्मनी में इटली इसमें विजेता रहा था, फ्रांस इसमें उप विजेता। दो हज़ार चौदह में ब्राजील में हुआ, जर्मनी इसमें विजेता रहा, अर्जेंटीना उप विजेता। दो हज़ार अठारह में रूस में, इसमें आपका फ्रांस विजेता रहा था, क्रोएशिया उप विजेता। और 2022 का जो कतर में होना है, किसमें? कतर में। 2026 का अमेरिका में होना है, तो इन्हें भी आप याद रखिए, ठीक है। फिर है आपका हॉकी, इसकी उत्पत्ति एशिया महाद्वीप में हुई थी। किसकी? हॉकी के। दो सन 2000 ईसा पूर्व बीसी, 2000 ईसा पूर्व दूसरा चलन फारसिया आधुनिक ईरान में हुआ था। आधुनिक हॉकी की शुरुआत इंग्लैंड में हुई। कहाँ? इंग्लैंड में। किंतु हर्लिंग को इसका पूर्वज माना जाता है। पहला हॉकी क्लब बिलेरीथ में अठारह सौ इकसठ में स्थापित किया गया। पहला हॉकी क्लब। स्टिक ओक का बना होता था, जो स्टिक था वो ये ओक का बना होता था तथा बॉल घन आकार तथा कॉर्नर गोलाकार होता था। सन अठारह सौ पैंसठ में एडवर्ड्स थर्ड ने इस खेल पर रोक लगाने के लिए दो कानून पास किए। इस खेल को मानक रूप से विम्बलडन हॉकी क्लब ने अठारह सौ तिरासी में पहुंचाया। पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच अठारह सौ पंचानवे में इंग्लैंड और आयरलैंड के बीच हुआ था। याद रखिए किस किस के बीच? इंग्लैंड और आयरलैंड। सन 1908 में इसमें पहली बार आधुनिक ओलंपिक खेल शामिल किया गया। आधुनिक ओलंपिक खेल में शामिल किया गया हॉकी को। भारत में पहला पहला हॉकी क्लब आपका अठारह सौ पचासी छियासी में बना कलकत्ता में। उसके बाद बॉम्बे, मुंबई और पंजाब में स्थापित किए गए। बंगाल हॉकी जो कि भारत का पहला हॉकी एसोसिएशन है 1908 में बना था। भारत ने ओलंपिक खेल में सर्वप्रथम 1928 में हिस्सा लिया, जो एम्स्टर्डम में हुआ था। भारत में पहला महिला हॉकी मैच सन उन्नीस सौ सड़सठ में उन्नीस सौ सड़सठ में जनवरी में जनवरी में श्रीलंका के विरुद्ध खेला था। भारत की महिला हॉकी टीम ने उन्नीस सौ बयासी में नई दिल्ली एशियाड में स्वर्ण पदक प्राप्त किया था। भारत ने ओलंपिक हॉकी में हॉकी का स्वर्ण पदक निम्न जगहों पर लिया है। नवा 1928 में एम्स्टर्डम हॉलैंड में, दसवां 1932 लॉस एंजल्स अमेरिका में, ग्यारहवां बर्लिन में 1936 में जर्मनी में, चौदहवां 1948 में लंदन इंग्लैंड में, पंद्रहवां उन्नीस सौ बावन हेलसिंकी फिनलैंड में, सोलहवां उन्नीस सौ छप्पन मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया में, अठारहवां उन्नीस सौ चौंसठ टोक्यो जापान में, बाईसवां उन्नीस सौ अस्सी मास्को तत्कालीन सोवियत संघ में। स्टिक का निचला सिरा होता है जो ये लकड़ी का बना होना चाहिए। इसमें कोई तेज सिरा या फिर खतरनाक बनावट नहीं होनी चाहिए। स्टिक का वजन आपका 28 औंस से ज़्यादा तथा 15 औंस से कम नहीं होना चाहिए। इसकी बनावट इस तरह होनी चाहिए होनी चाहिए कि पाँच दशमलव दस सेंटीमीटर के व्यास वाले रिंग के से पास हो जाए। खेल की अवधि आपकी सत्तर मिनट पैंतीस मिनट का एक हाफ मैच का संचालन एम्पायर एम्पायरों द्वारा होता है। अगर हॉकी से संबंधित शब्दों की बात करें तो इनमें देख लीजिए, goalie, right back, left back, outside right, inside right, centre centre forward, inside left, outside left, centre off, centre line, corner, penalty stop, flip, reverse, flip scoop, stick, umpire, linesman, half volley, infringement, side line, tie breaker, sudden death, hat trick, stick, under cutting, circle, bully, roll on, push in, shooting circle.
कप और ट्रॉफी है इससे संबंधित मुंबई मुंबई स्वर्ण कप, ध्यानचंद ट्रॉफी, बहुत बड़े खिलाड़ी थे ध्यानचंद हॉकी के, ठीक है। उनतीस अगस्त को इनका जन्मदिन मनाया जाता है, खेल दिवस भी उन्नीस उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। Jawaharlal Nehru cup, Surjit Singh cup, Aga Khan cup, Scindia Sword cup, Him Sword cup, Caesars Clark cup, Murugappa Sword cup, Kuppuswamy Naidu trophy, Maharaja Ranjit Singh Sword cup, Roop Singh Sword cup, ये भी हॉकी के खिलाड़ी रहे हैं। Khan Abdul Ghaffar Khan trophy, K D Singh Babu trophy, C D S Shriram trophy, challenge cup, Rene Fanck trophy विश्व चैंपियनशिप में, championship trophy, Strand cup, B B M W trophy, Azlan Shah cup, Indira Gandhi अंतर्राष्ट्रीय स्वर्ण कप, रंगास्वामी कप, राष्ट्रीय चैंपियनशिप और लेडी रतन टाटा ट्रॉफी राष्ट्रीय महिला चैंपियनशिप में, बेटेन कप, उबैदुल्लाह स्वर्ण cup, federation cup, junior Asia cup, junior Nehru hockey trophy, P I A champion cup, M C C cup, Wellington cup, विश्व cup, Alps cup, Asia cup, D S Sodhi cup, Modi gold cup, Wazir Ahmad Khani Khan trophy, Kalyan trophy, Kodagu cup, Begum Rasool trophy, Guru Nanak trophy, Gurmeet trophy, Murugappa gold cup, Tony Seymour gold cup और Gyanvati trophy cup, Tony Seymour gold cup, Gyanvati Devi trophy, Abdul Razzaq cup, Yadavindra cup, Lal Bahadur Shastri cup. कितने कप ट्रॉफी हैं? एक से दो बार पढ़ लीजिए क्योंकि रटना बहुत मुश्किल है, इतना कौन रटेगा। एक से दो बार पढ़ लीजिए, अगर क्वेश्चन आता है तो आपको थोड़ा और जो चर्चा में रहती हैं उन्हें पढ़ लीजिए क्योंकि उन्हीं से क्वेश्चन अधिकतर पूछे जाते हैं। ये आपके विश्व कप हैं, विश्व कप हॉकी के। ये मेजबान देश हो गया, वर्ष हो गया, विजेता उप विजेता, भारत की स्थिति। तो 1971 का स्पेन में हुआ था, पाकिस्तान इसमें विजेता और स्पेन उप विजेता। भारत की स्थिति तीसरी रही थी। उसके बाद आप देखते रहिएगा, ठीक है, कुछ हम बता देते हैं, आप बाकी रोक के देखते रहना। ये आपका जो महत्वपूर्ण है वही बता देता हूँ। नीदरलैंड्स, ये नीदरलैंड इसमें विजेता रहा था, भारत दूसरे नंबर पर। 1975 में मलेशिया में हुआ था, ये भारत जीता था, पाकिस्तान उपविजेता रहा था, प्रथम स्थान पर भारत रहा था। फिर उसके बाद आपने 1982 का देखते हैं, भारत में हुआ था ये, पाकिस्तान इसमें विजेता, नीदरलैंड्स इसमें उपविजेता, पांचवें स्थान पर भारत रहा था। फिर उसके बाद चलते हैं आगे, देख लेना ये अच्छे से, ठीक है। 2010 का हुआ था भारत में, इसमें ऑस्ट्रेलिया विजेता, जर्मनी उपविजेता और आठवां स्थान भारत का। 2014 में नीदरलैंड हॉलैंड में हुआ था, ऑस्ट्रेलिया में नीदरलैंड इसमें विजेता और नौवां स्थान भारत का। 2018 में भारत में हुआ था, बेल्जियम इसमें विजेता, नीदरलैंड इसमें उपविजेता, ठीक है। अब आगे होगा जो भी उसे आप लोग अपडेट बने रहिए। टेनिस, इस खेल की उत्पत्ति मिस्र या फिर मध्य पूर्व में हुई थी। सन 1877 में यह सही ढंग से शुरू हुआ। इसके नियम एम सी एम सी सी द्वारा बनाए गए। इसका नाम टेनिस मिस्र के एक शहर जिसको अरबी में टेनिस कहा जाता था के नाम पर रखा गया। रैकेट अरबी शब्द राइट शब्द से बना, जिसका अर्थ होता है the palm of the hand. Wimbledon tennis tournament की शुरुआत 1961 में हुई। पुरुष विजेता रॉड लीवर तथा महिला विजेता अंजीला मार्टिन थे। इसके बाद कई ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिताएं शुरू हुई, जैसे French Open, US Open, Australian Open आदि। प्रमुख स्थान Wimbledon London, DLTA New Delhi, Forest Hill Hills New York. खिलाड़ियों की संख्या की बात करें तो एक या फिर दो एक मैच के लिए। मैदान की लंबाई की बात करें तो अठहत्तर फीट, चौड़ाई सत्ताईस फीट, पोल की ऊंचाई तीन से तीन फीट छः इंच, सेंटर लाइन से पहली लाइन की दूरी इक्कीस feet service line, centre mark तीन चार इंच का होता है। युगल मैच के लिए बात करें तो मैदान की लंबाई आपकी अठहत्तर फीट और चौड़ाई छत्तीस फीट। पोल की ऊंचाई की बात करें तो तीन फीट छः इंच, साइड लाइन से चार फीट की दूरी पर उसके समांतर एक लाइन होती है। नेट और सर्विस लाइन की दूरी की बात करें तो पच्चीस फीट होती है। बॉल जब सौ इंच की ऊंचाई से गिराया जाए तो कम से कम तिरपन इंच और ज़्यादा अंठावन इंच उछले। रैकेट का फ्रेम हैंडल सहित बत्तीस इंच से ज़्यादा लंबा नहीं होना चाहिए और बारह इंच से चौड़ाई नहीं होनी चाहिए इसकी ज़्यादा। रैकेट की स्ट्रिंग सतह पंद्रह इंच लंबा और ग्यारह इंच चौड़ा से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। शब्दावली, इसमें शब्दावली में आपका ace, advantage, backhand, forehand, baseline, deuce, चाप centre line, coast, course, cross court, fault, double fault, grip ground stroke, half volley, clay court, hard court, referee, linesman, ball boy, singles, doubles, doubles, mixed doubles, in out, racket, service, return, side line, smash, spin, wrong foot, love, reverse, singles, scene, long service line, service change, let, set, set point, match point, break point. उसके बाद है change of ends, ends, over hand, head, kill, passing shot, service break, straight set. Cup और ट्रॉफियाँ आई विम्बलडन ओपन चैंपियनशिप में Davis Cup, Bridgman Cup, Federation Cup, Grand Slam Cup, Hopman Cup, Helmut Challenge Cup, Family Circle Cup, Mercedes Cup, Kremlin Cup, Gaffar Cup, ATP Championship, Award Cup, Virginia Slams Championship, Australia Open Championship, इतालवी Open Championship, French Open, championship, America open championship, Canadian open championship, Japan open championship, Indian satellite open championship, doctor Rajendra Prasad cup, German open championship, W T A championship, Colombia विश्व टेनिस प्रतियोगिता, Pan Pacific trophy, Whitman cup, Japan airlines cup, Volvo tennis cup, aviation cup, Ambre soul Soler cup, Edgbaston cup, choice cup. ये आपकी महत्वपूर्ण टेनिस ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट एक नज़र में देख लेते हैं। टूर्नामेंट, माह और शहर, देश, सतह और स्थापना। ऑस्ट्रेलियन ओपन ये आपका जनवरी में मेलबर्न शहर में, ऑस्ट्रेलिया और हार्ड, ये 1905 से स्थापना हुई। फ्रेंच ओपन मई जून में पेरिस में, फ्रांस इसका देश, पेरिस का, पेरिस शहर है फ्रांस का, किले सतह और अठारह सौ इक्यानवे में इसकी स्थापना हुई। विंबलडन जून जुलाई लंदन में, यूके में ही ग्रास और अठारह सौ सतहत्तर यूएस ओपन अगस्त सितंबर न्यूयॉर्क सिटी यूएसए में, हार्ड अठारह सौ इक्यासी में। अब चलते हैं बैडमिंटन की तरफ। किसकी तरफ? बैडमिंटन। बैडमिंटन नाम काउंटी रिलीजेंस रिली रेलिडेंस के बैडमिंटन के ड्यूक ऑफ बिफोर्ड से लिया गया है, जो कि ग्लूसेस्टरशायर के दक्षिणी भाग में स्थित है, जो इंग्लैंड का एक प्रांत है। इस खेल की उत्पत्ति दो खेलों पूना और बैटल डोर से हुई थी। यह खेल भारत में बहुत लोकप्रिय हुआ। इसका प्रथम नियम अठारह सौ सतहत्तर में अठारह सौ सतहत्तर में कराची में बना था। इंग्लैंड का बैडमिंटन एसोसिएशन अठारह सौ तिरानवे में बना, जो कराची में बने नियम पर आधारित था। सन 1934 में अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन फेडरेशन की स्थापना हुई। खिलाड़ियों की संख्या इसमें एक और दो के करीब होती है। बैडमिंटन कोर्ट की लंबाई एकल मैच तथा लंबाई चवालीस फीट और चौड़ाई सत्रह फीट है। युगल मैच के लिए कोर्ट की लंबाई चवालीस फीट और चौड़ाई सत्रह फीट है। नेट की भूमि की से ऊंचाई की बात करें तो एक दशमलव बावन मीटर और पोस्ट पोस्ट के पास नेट की ऊंचाई की बात करें तो एक दशमलव पचपन मीटर। नेट की अगर मोटाई की बात करें तो कम से कम पंद्रह मिलीमीटर और अधिक से अधिक आपकी बीस मिलीमीटर। शटल का भार की बात करें तो चार दशमलव तिहत्तर से पाँच दशमलव पचास ग्राम। कार फीदर की संख्या की बात करें तो चौदह से सोलह, कितने? चौदह से सोलह। कार के अगर व्यास की बात करें तो दो दशमलव पाँच से दो दशमलव आठ सेंटीमीटर। फीदर की लंबाई चार दशमलव छः दशमलव चार से सात दशमलव सात सेंटीमीटर। कार के ऊपरी भाग में फैलाव की बात करें तो पाँच दशमलव चार सेंटीमीटर से छः दशमलव चार सेंटीमीटर। इससे संबंधित बैडमिंटन से संबंधित शब्द शब्दों की बात करें तो कोर्ट हो गया, shuttle, long long service line, centre line, side line, left service court, right service court, net, fault, double fault, service change, love, back held, smash, cross shot, referee, linesman, let drop, flight, word, skirt, innings, net shot, low service, high service, left pan handle push, setting, service break, match point, set point. अगर प्रमुख कप एवं ट्रॉफियों की बात करें तो इसमें चड्डा कप, राष्ट्रीय महिला टीम चैंपियनशिप, विकास ट्रॉफी वाला चैलेंज कप, राष्ट्रीय पुरुष एकल, ओलंपिया चैलेंज चैलेंजर कप राष्ट्रीय महिला एकल से संबंधित है, Amrit Diwan cup, Agarwal cup, S R Ruia cup, Sophia Kitkara cup, Harilal cup, Konica cup, Narang cup, Safi Qureshi cup, थाप थॉमस कप विश्व पुरुष से संबंधित, उबेर कप विश्व महिला, all in England championship London, Sudirman cup, Yonex cup, Abdul Rahman cup, European cup, China cup, 555 विश्व कप, मेयर्स कप, विश्व विश्व कप, रहमतुल्ला कप राष्ट्रीय टीम पुरुष में इत्यादि। अब है आपका गोल्फ। क्या है? गोल्फ। इसके शब्दावलियों की बात करें गोल्फ से संबंधित, जो बैफी वैफी हो गया, bank swing, bunker, by blaster, dormie, drive, caddie, fairway, club, grip, hook, level को force, lie, penalty stroke, run off the ball, pitch, shaft, bagel, stroke slice, undercut, tee hop spin, birdie hole, down the middle, duff, green playing the like, playing the yard, referee, rough of the green, tee, putt, style, links course, divot, flagstick, handicap, eagle, niblick, pitch and run, Messi, spoon, wedge, scratch, teeing, ground, hazard, off tee, pen, punting, green, placing, lifting, hubbed, par, ये सभी इससे से संबंधित हैं आपकी। कप और ट्रॉफियाँ की बात करें तो Bharat Ram cup, C M open golf cup, circuit cup, Canada cup, Eisenhower cup, Muthiah golf cup, Nomura trophy, Prince of Wales cup, Ryder cup, Booker cup, Murphy cup, Lancome trophy, Curtis cup, Philip Morris cup, Dunhill cup, Hefford open. फिर आता है आपका शतरंज। शतरंज शतरंज से संबंधित अगर शब्दों की बात करें, चेकमेट हो गया, stalemate, castling, gambit, disc disc word, check pin, perpetual check, castle, king, queen, bishop, knight, rook, pawn, grand master, grand master norm, elo rating. Cup एवं ट्रॉफियाँ।
एशियाई चैंपियनशिप, विश्व billiards cup, Dubai open, Naidu trophy, Khaitan trophy, Swift विश्व cup, Limba trophy, Triveni engineering trophy, open squash trophy, Hawaii trophy, Manila inter zonal trophy, V V Shastri trophy, Videocon India trophy. Chess board में खानों की संख्या चौंसठ होती है, यह भी कई बार पूछ लेता है। शतरंज के चेस बोर्ड के खानों में कितनी संख्या होती है? चौंसठ। खाने का रंग काला तथा सफ़ेद। खानों का क्रम एक सफ़ेद खाने के बाद दूसरा खाना काले रंग का होता है। मोहरों की संख्या सोलह होती है। कितनी? सोलह। फिर आपका टेबल टेनिस। टेबल टेनिस की को पिंग पोंग भी कहा जाता है। क्या? पिंग पोंग। इस खेल की उत, का उत्पत्ति स्थल ब्रिटेन, यूएसए, भारत तथा दक्षिण अफ्रीका को माना जाता है, क्योंकि बहुत से लोग इंग्लैंड को इसका उद्गम स्थल मानते हैं। 1921 में पिंग पोंग एसोसिएशन बना। 1926 में इसका नाम बदलकर टेबल टेनिस एसोसिएशन रख दिया गया। 1933 में यूएस टेबल टेनिस एसोसिएशन की स्थापना भी की गई। मैदान की बात करें तो इसमें खिलाड़ियों की संख्या भी याद रख लिया करिएगा, दो या चार। टेबल की लंबाई नौ फीट, चौड़ाई पाँच फीट, ऊंचाई दो फीट छः इंच। जब कोई बॉल तीन सेंटीमीटर की ऊंचाई से गिराया जाए तो इसमें उसमें तेईस सेंटीमीटर की उछाल आवश्यक होनी चाहिए। टेबल टेनिस के टेबल के कोने पर दो सेंटीमीटर चौड़ा लाइन खींचा होता है। हाफ लाइन तीन मिलीमीटर का चौड़ा होता है। बॉल का व्यास की बात करें तो अड़तीस मिलीमीटर और वजन आपका टू पॉइंट फाइव ग्राम होना चाहिए। नेट की ऊंचाई की बात करें तो पंद्रह दशमलव पच्चीस सेंटीमीटर और नेट टेबल से बाहर पंद्रह दशमलव पच्चीस सेंटीमीटर होता है। रैकेट की मोटाई की बात करें दो मिलीमीटर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इस पर लगे रबर सहित मोटाई चार मिलीमीटर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इससे संबंधित अगर हम लोग शब्दों की बात करें तो टप, top spin, under spin, chop, net, grip, Chinese grip, pen holder grip, end line, file, half volley volley, back spin, centre line, half court, let, control and counter hitting, side spin, swing stroke, rally, reverse sandwich, push stroke service. फिर आपकी स्नूकर, बिली स्कूनर या फिर इसे बिलियर्ड्स कहते हैं। टेबल का क्षेत्रफल ग्यारह फीट आठ इंच, आठ दशमलव पाँच इंच इंटू पाँच फीट दस इंच। टेबल की ऊंचाई की बात करें तो दो फीट नौ दशमलव पाँच इंच से दो फीट दस दशमलव पाँच इंच। बॉल का व्यास बावन, कितना? बावन बावन दशमलव पाँच मिलीमीटर। बॉल का भार की बात करेंगे तीन ग्राम प्रति स्नूकर सेट या फिर जीरो दशमलव जीरो ग्राम प्रति बिलियर्ड सेट। क्यू की लंबाई नौ सौ दस मिलीमीटर यानी कि तीन फीट। इससे संबंधित अगर हम लोग शब्दावलियों की बात करें तो जैसे ब्रिज हो गया, cue, cue ball, object balls, long jenny, end of string, belting, jigger, top pocket, pyramid spot, long butt cue, frame, reste, skew back, back port, D ball line, hazard, sketch cue, spot stop, short jenny, cannon, cushion. Cup एवं ट्रॉफियों की बात करें तो master snooker trophy, gold flag flag open billiard, Relaxo snooker cup, embassy cup, Arthur Walker trophy. ये है आपका बास्केटबॉल। इसकी शुरुआत की बात करें तो अठारह सौ इक्यानवे में हुई। कब? अठारह सौ इक्यानवे में। इसे किलर किलरगीमैन द्वारा ढूंढा गया था। किसके? किलरगीमैन। यह एक एकमात्र बड़ा प्रतियोगी खेल है जिसकी उत्पत्ति अमेरिका की धरती पर हुई थी। कुछ इतिहासकार मानते हैं कि इस खेल को पोक टपोक कहते हैं और यह दक्षिण अमेरिका के यू यूकटन यूकटन प्रायद्वीप में खेला जाता था। इस खेल की शुरुआत और नियम बनाने का श्रेय जेम्स नाय स्मिथ को दिया जाता है। पहला गेम अमेरिका के स्प्रिंगफील्ड के Y M C A college of physical education में खेला गया था। इस खेल से संबंधित नियम किताब नियम पर किताब जेम्स नाथ स्मिथ द्वारा अठारह सौ पंचानवे में विकसित की गई थी। फिर आपका 1932 में federal federal international de basketball association नाम से एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था बनी। इस खेल को प्रथम बार 1936 के बर्लिन ओलंपिक में भी शामिल किया गया। भारत में यह खेल प्रथम बार 1930 में खेला गया था। सन 1950 में बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया की स्थापना की गई। इसमें खिलाड़ियों की संख्या बात करें तो इससे इनसे आपके खिलाड़ी भी पूछ लेते हैं, पाँच संख्या होती है खिलाड़ियों की संख्या पाँच। बास्केटबॉल कोर्ट की लंबाई 28 मीटर यानी कि पचासी फुट फीट, चौड़ाई 15 मीटर छियालीस फीट अधिकतम। बोर्ड की ऊंचाई की बात करें तो कम से कम सात मीटर। सेंटर सर्किल की त्रिज्या की तो एक दशमलव अस्सी मीटर, सभी लाइन की चौड़ाई तो जीरो दशमलव जीरो पाँच मीटर, पाँच सेंटीमीटर के लगभग, ठीक है। दोनों तरफ के कोर्ट में बने अर्धवृत्त की त्रिज्या छः दशमलव पच्चीस मीटर होती है। Free throw line and line के मध्य बिंदु से तीन मीटर की दूरी पर होती है। बैकबोर्ड हाई बोर्ड से बना होता होना चाहिए जिसकी मोटाई तीन सेंटीमीटर हो।
ओलंपिक प्रतियोगिता तथा विश्व चैंपियनशिप के लिए लंबा लंबवत एक दशमलव जीरो पाँच मीटर तथा क्षैतिज एक दशमलव अस्सी मीटर होता है तथा दो दशमलव नब्बे मीटर भूमि से ऊपर होता है। रिंग के पास बने आयात की लाइन की लंबाई जीरो दशमलव उनसठ मीटर और चौड़ाई जीरो दशमलव पैंतालीस मीटर होती है। बास्केट के रिंग का व्यास जीरो दशमलव पैंतालीस मीटर तथा धोता का व्यास जीरो दशमलव सत्रह से जीरो दशमलव बीस मीटर। ये रिंग धरती से जीरो दशमलव जीरो सॉरी तीन दशमलव जीरो तीन मीटर की ऊंचाई पर लगे होते हैं। बॉल की परिधि की बात करें, बॉल की परिधि क्या है? इसकी पचहत्तर सेंटीमीटर से जीरो दशमलव अठहत्तर सेंटीमीटर, पचहत्तर से अठहत्तर तथा वजन 600 ग्राम से 650 ग्राम। अगर इस बॉल को एक दशमलव अस्सी मीटर की ऊंचाई से पटका जाए तो कम से कम एक दशमलव बीस मीटर तथा अधिकतम एक दशमलव चालीस मीटर ऊंचा उछलना चाहिए इसे। यह खेल दो हाफ में बटा होता है और प्रत्येक हाफ में बीस बीस मिनट का होता है तथा बीस मिनट का बीच में इंटरवल भी होता है। इससे संबंधित अगर कप और ट्रॉफियों की बात करें तो गोल्डन ईगल ट्रॉफी, राष्ट्रीय चैंपियनशिप, यूरोपीय championship, federation cup, America cup, Asia cup, BC Gupta cup trophy, William Jones cup, Akhil Bharatiya Ramu memorial trophy, C Muniswamy cup, Bangalore blues challenge cup, S M Arjun Raja trophy, service trophy, services trophy, William Todd memorial trophy, राष्ट्रीय पुरुष फ्रेंस वसालत झा ट्रॉफी, राष्ट्रीय महिला और नेहरू कप इससे संबंधित है आपके। और अगर शब्दावली की बात करें हम लोग तो इसमें शब्दावली मिलेगा गार्ड हो गया, goal, point, end, line, centre line, dribble, double fouter, centre, front court, free throw, field goal, held goal, goal, personal contact, jump ball, playing time, ring, own basket, out of bounds, multiple throws, intermission, referee, time keeper, scorer, side line, violation, carrying, shifting zone, continuity, pass, dead ball, basket hanging, hanging, backboard, handball, lead pass, flat, floating sideways, foul out, hook pass, over a time, outlet pass, pick, pivot, tip off, three second rule, substitute live ball, game watch, time watch, stop watch, free throw line, basket की बॉल, बास्केट की हॉल, ये सभी इससे संबंधित आपके शब्द हैं।
अब हम लोग बात करते हैं वॉलीबॉल के बारे में। विभिन्न स्रोतों के अनुसार वॉलीबॉल खेल की शुरुआत अठारह सौ पंचानवे में विलियम जी मॉर्गन, जो कि हॉली के वाई एम सी ए में फिजिकल डायरेक्टर थे, के द्वारा की गई थी। कब? अठारह सौ पंचानवे में। यह जगह मास में स्थित है। कहाँ है? मास में स्थित है। सन 1960 में, सन 1960 में पहली बार पुरुष को हॉली, पुरुष वॉलीबॉल को रोम ओलंपिक में शामिल किया गया। इसमें अगर खिलाड़ियों की संख्या की बात करें तो सात छः होती है। कितनी? छः संख्या होती है खिलाड़ियों की। वॉलीबॉल कोर्ट की लंबाई की बात करें तो 18 मीटर और चौड़ाई की बात करें तो 9 मीटर। फ्री जोन साइड लाइन से 5 मीटर कम से कम दूर तथा एंड लाइन से 8 मीटर और ऊंचाई से कम से कम 12.5 मीटर होनी चाहिए। इसमें खिलाड़ियों की संख्या इन खेलों से अधिक पूछी जाती है, तो आपको याद रखना है। सभी लाइन 5 सेंटीमीटर चौड़ी होनी चाहिए और 9 मीटर इंटू 9 मीटर माप को से बांटती हैं। अटैक लाइन सेंटर लाइन की 3 मीटर की दूरी पर समानांतर खींची होती है। तापमान 10 डिग्री सेंटीग्रेड और 50 डिग्री फ़ारेनहाइट से कम नहीं होना चाहिए। नेट की लंबाई 9.50 मीटर होनी चाहिए और चौड़ाई 1 मीटर तथा नेट की जाली की लंबाई चौड़ाई 10 सेंटीमीटर होनी चाहिए। नेट की ऊंचाई पुरुषों के लिए 2.43 मीटर, महिलाओं के लिए 2.24 मीटर होनी चाहिए। बॉल की लंबाई 2.25 मीटर और बॉल की परिधि पैंसठ से सड़सठ सेंटीमीटर और वजन 260 से 260 सेंटीमीटर, 260 से 280 ग्राम होना चाहिए। और आंतरिक वायु दाब जीरो दशमलव चालीस से जीरो दशमलव पैंतालीस किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर होना चाहिए। इससे संबंधित शब्दावलियों की बात करें तो smash, spike, rotation, double hit, बब प्ला, बाप प्लाकिंग, वाली पाल, volley pass, volley, dig pass, switch, overlapping, booster, love, dig, net fault, net ball, double hit, floater, service, power serve, hook serve, tennis serve, referee, linesman, double fault, forearm, arm, pass setup और एरियल। इससे संबंधित कप एवं ट्रॉफी की बात करें हम लोग तो federation cup, India cup, Shivaji sword cup, Shivaji Subramaniam trophy, राष्ट्रीय महिला championship, V V C C cup, Manarkot M M Joseph trophy, राष्ट्रीय पुरुष championship, Purnima trophy, grand championship cup, Asia cup, विश्व cup, Indira S Pradhan trophy, super challenge cup. फिर आपकी बेसबॉल।
बेसबॉल की बात करें तो बेस प्रत्येक बेस सत्ताईस दशमलव पचास मीटर होना चाहिए। कैड की दूरी आपकी एक सौ सोलह दशमलव पचास मीटर होना चाहिए। बेसबॉल में खिलाड़ियों की संख्या की बात करें तो नौ होती है। कितनी? नौ। वॉलीबॉल में कितनी थी? छः। संबंधित स्थान ब्रुकलिन अमेरिका। राष्ट्रीय खेल संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है। इस खेल में एक पिचर, एक कैचर और चार आंतरिक क्षेत्र रक्षक, तीन बाह्य क्षेत्र रक्षक होते हैं। इनफील्ड जैसे डायमंड कहा जाता है, नब्बे वर्ग फीट होता है। इस खेल में आपकी नौ इनिंग होती हैं या निर्णय के अनुसार कम हो सकते हैं। प्रसिद्धि का प्रसिद्ध टीम है इसमें American league award, rookie award, वर्ष का सबसे कीमती खिलाड़ी का अवार्ड, बेस्ट फीचर अवार्ड है। शब्दावलियों की बात करें इससे संबंधित तो इससे शब्दा संबंधित फिर शब्दावली बलियां हैं इसमें, शब्दावली शब्द यानी कि fence, foul line, pitcher, pitcher's plate, first base, second base, third base, diamond, catcher, short stop, left fielder, centre fielder, right fielder, put out, strike, batting, home innings, fly ball, ground ball, home run, home plate penalty, run down, sacrifice, mid south throw, strike zone, triple play, wind up, slide, slider, squeeze play, stolen base, knuckle ball, infield, outfield baseman, umpire, runner, turn, white bottom, bullpen, out. इससे संबंधित शब्द हैं। आपका अब है हैंडबॉल। क्या है? हैंडबॉल। मैदान की लंबाई चालीस मीटर, चौड़ाई बीस मीटर। कितनी? चौड़ाई बीस मीटर। दो गोल पोस्ट की दूरी तीन मीटर, ऊंचाई दो मीटर। प्रत्येक गोल क्षेत्र में तीन मीटर लंबी तथा गोल रेखा के समानांतर छः मीटर दूरी। पेनाल्टी रेखा की बात करें तो टूटी हुई रेखा तीन मीटर लंबा गोल रेखा के समानांतर नौ मीटर दूर खींची जाती है। गोल रेखा के मध्य से सात मीटर की दूरी पर एक मीटर लंबा पेनाल्टी मार्ग लगा होता है। हाफ लाइन से तीन मीटर दूरी पर दो समानांतर समानांतर रेखाएं पंद्रह सेंटीमीटर लंबी खींची होती हैं। बॉल के वजन की बात करें तो चार सौ पच्चीस से चार सौ पचहत्तर ग्राम होता है। परिधि की बात करें तो अंठावन से साठ सेंटीमीटर। महिला तथा जूनियर के लिए वजन की बात करें तो ये तीन सौ पच्चीस से चार सौ ग्राम। परिधि की अगर बात करें तो चौवन से छप्पन सेंटीमीटर। उसमें खिलाड़ियों की, इसमें आपके खिलाड़ी सात होते हैं और कुल बारह। खेलों की अवधि की बात करें तो तीस मिनट और आराम की अवधि दस मिनट होती है और ये जूनियर के लिए पच्चीस मिनट होती है। कितना? पच्चीस। अब है आपका इसके वेस्ट। इससे संबंधित शब्दावलियों की बात करें हम कोर्ट हो गया, बोर्ड हो गया, boast, cut, double fault, kill, half court, game ball, hand in, hand out, racket, rally, rally, short line, referee marker, rubber service, drop, drop shot, fault, hammer, foot fault, reverse angle, service box, not up, nick cut line, side wall line, out of court line, service box, no set, deflection, forehand service, backhand service, over arm service, back quarter, fault in. ये आपकी स्क्वैश से संबंधित शब्द हैं। फिर आता है आपका मुक्केबाज। मुक्केबाजी रिंग की माप की बात करें तो चार दशमलव नौ इंटू दस की चार दशमलव नौ इंटू चार दशमलव नौ मीटर से छः इंटू छः दशमलव दस इंटू छः दशमलव दस मीटर रस्सी के अंदर वाली लाइंस में होता है मुक्केबाजी। रिंग की ऊंचाई की बात करें तो कम से कम तीन फीट और इक्यान या फिर इक्यानवे सेंटीमीटर ऊंची, अधिक से अधिक चार फीट की हो सकती है, एक दशमलव बाईस मीटर की। ठीक है। प्लेटफॉर्म रस्सी की लाइन से अठारह इंच बाहर होनी चाहिए। चार कॉर्नर परेड निम्न तरह से लगा होना चाहिए। जूरी के अध्यक्ष के पास बाईं तरफ की रिंग कॉर्नर में लाल, दूर बाईं तरफ के रिंग कॉर्नर में उजला और दूर वाली दाईं तरफ के रिंग कॉर्नर में नीला और पास वाली दाईं तरफ के रिंग कॉर्नर में उजला पेड़ लगा होना चाहिए। फर्श का कवर रबड़ या फिर दूसरी वस्तु जो ऑफिशियली अनुमोदित है, कम से कम आधा इंच एक दशमलव तीन सेंटीमीटर मोटा और अधिक से अधिक तीन चौथाई इंच की ऊंचाई पर बंधा होना चाहिए। ये रस्सी तीन से चार कपड़े द्वारा आपस में बंधी होने चाहिए। मुक्केबाज अपना ग्लव्स नहीं पहनते हैं। वे आई ए बी एफ द्वारा अनुमोदित प्रायोजक और व्यवस्थापकों द्वारा किया गया ग्लव्स ही पहनते हैं। इसमें सड़सठ किलोमीटर ग्राम तक के वजन वाले मुक्केबाज आठ औंस यानी कि दो सौ सत्ताईस ग्राम तथा तिरसठ किलोग्राम बाहर ग्राम से ऊपर वाले मुक्केबाज दस औंस यानी कि दो सौ चौरासी ग्राम हैं और जिनका चमड़े वाला भाग कुल वजन का आधे से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ये ग्लव्स पहनते हैं। तीन तीन मिनट के तीन राउंड होते हैं। हर तीन मिनट के बाद एक मिनट का रेस्ट भी दिया जाता है। फिर आपका शब्दावली इनसे संबंधित शब्द हैं आपके, तो कौन कौन से हैं? बेल्ट हो गया, ब्लॉक हो गया, बिलो हो गया, bounce, off ropes, hook, guard, hang on, heel, pivot, punch, knockout, round, jab reach, punch bag, punch ball, punch drag, drunk, ring, ring side, space, ring craft, ring master, jab reach, referee, cover up, clinch, in fighting, bell Back hander, barrage, bolo punch, uppercut, low uppercut, below the belt, back pedal, bout, butting, kidney punch, lead, neutral corner, right का swing, set, dust out, not out. इससे संबंधित अगर कप और कॉफी ट्रॉफियों की बात करें हम लोग तो विश्व cup championship, presidents cup, mayors cup, kings cup, Vajiralongkorn trophy और अल अल्पी अद जानिया ट्रॉफी। फिर आता है आपका कुश्ती। वर्ष या पाँच हज़ार वर्ष पहले, आज से पाँच हज़ार वर्ष पहले, समझ रहे हैं आप लोग कितने कितना टाइम हो गया ऐसे। पाँच हज़ार वर्ष पहले असीरिया तथा मिस्र में काफ़ी विकसित था, जिसके बाद यह ग्रीस में काफ़ी प्रचलित हुआ। कहाँ? ग्रीस में। इसकी शुरुआत का अगर श्रेय की बात करें तो संधिनियन हीरो थेसस को दिया जाता है। कुश्ती को अठारहवें ओलंपिक में सात सौ चार ईसा पूर्व में पेंटाथन के एक भाग के रूप में शामिल किया गया था। मिलान ऑफ क्रोटान क्रोटॉन कुछ छठ जो छठवीं शताब्दी में थे, एक अच्छे पहलवान माने जाते थे। जब रोम ने ग्रीस पर अधिकार कर लिया तो एक नई तरह की कुश्ती की शुरुआत हुई, जिसे आज हम लोग ग्रीको रोमन के नाम से जानते हैं। एशिया में भी यह काफ़ी प्रचलित है। चीन तथा मंगोलिया में धार्मिक समारोह का एक भाग है और जापान में यह सुमो के नाम से भी अपने स्टाइल में खेला जाता है। एफ I L A द्वारा अनुमोदित मैट का व्यास नौ मीटर, चारों तरफ एक दशमलव बीस से एक दशमलव पचास मीटर चौड़े लाइन से घिरा होता है। यह सारे अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता के लिए होता है, जैसे ओलंपिक खेल, एशियाई विश्व चैंपियनशिप आदि। सभी वर्ग एक के वर्ग एक के प्रतियोगिता के लिए होता है। दो शक्ति परीक्षण के बीच कम से कम तीस मिनट का अंतर होना चाहिए। इससे संबंधित अगर शब्दों की बात करें हम लोग तो पॉइंट हो गया fall, mat permanent permanent, obstacles obstacles in bite bout, caution, warning, penalty point, dog fall, fall back, flying, march, cross piece, break down, bridge, body press, high take down, half Nelson, slam, stick stickers, hook, head hold, double cross buttock, referee, time keeper, sudden death, double Nelson, tie, foul, salute, sumo, cradle और स्लैम। इससे संबंधित कप और ट्रॉफियों की बात करें तो वर्ल्ड कप हो गया, वर्धमान शील्ड, मोतीलाल नेहरू स्मारक trophy, Asian free style championship, Asian Greco Roman championship, ये आपकी ट्रॉफी और कप हो गए। ठीक है, फिर आपकी तैराकी। तैराकी का पहला किताब जर्मन भाषा के प्रोफेसर निकोलस वीमन विम विमोवन को द्वारा संवाद के रूप में लिखा गया था। सन अठारह सोलह सौ छियानवे में वैज्ञानिक तरीके से तैराकी की कला फ्रेंच एम फ्रेंच इन बिप बिब हॉट बिब क्या है बिप बिप बिनाट द्वारा एक नाम से ट्रीटिज लिखा गया था। अठारह सौ अंठानवे में लिवरपूल इंग्लैंड में पहला तैराक तरणताल बनाया गया था। सन 1860 में मेट्रोपॉलिटन तैराकी एसोसिएशन स्थापित हुआ, जिसके बाद में नाम बदलकर लंदन तैराकी एसोसिएशन रखा गया। सन 1875 में इंग्लैंड के captain Matthew Webb English Channel पार करने वाला पहला व्यक्ति था। याद रखिए, कैप्टन मैथ्यू वेब वेब। अठारह सौ छियानवे में ओलंपिक की शुरुआत से ही पुरुष तैराकी उसका एक भाग है। महिला तैराकी 1912 में ओलंपिक खेलों में शुरू हुआ। स्विमिंग पूल की लंबाई की बात करें तो 50 मीटर, चौड़ाई 21 मीटर और गहराई 1.8 मीटर, लेन की लंबाई 8 होती है। लेन की चौड़ाई आपकी 2.5 मीटर होती है। पहले तथा आठवीं लेन के बाहर कम से कम 0.5 मीटर चौड़ाई चौड़ी जगह होनी चाहिए। पानी से बाहर प्लेटफॉर्म की ऊंचाई जीरो दशमलव पाँच और जीरो दशमलव पचहत्तर मीटर। बैक स्ट्रोक के लिए पानी से बाहर हैंड ग्रिप की चौड़ाई ऊंचाई जीरो दशमलव तीन से जीरो दशमलव छः मीटर होनी चाहिए। पानी का तापमान 25 सेंटीग्रेड 75 फ़ारेनहाइट होना चाहिए। स्विमिंग पूल तथा ड्राइविंग कुआं के बीच न्यूनतम दूरी 5 मीटर होनी चाहिए। फिर आपका तीरंदाजी, इससे संबंधित कुछ आपके शब्द दिए गए हैं। Crystal, bow, anchor, point, archer, black, valley, halo, draw, bright, wheeling, height, bowline, fletching, shift, pile, upper limb, lower limb, flirt, oboe, underbow, Q quiver, nock, shooting line, mark, flight to gold, cloud, shooting, killer, let line, dine, let let down, valley, basal bend, crest, butt, drawbuts, bullseye, ball. उसके बाद है आपका निशानेबाजी। क्या है निशानेबाजी? इससे संबंधित शब्दावली है skeet shooting, word, target, shot, standing, prone, kneeling, muzzle, bullseye, marksmanship, bag, trained shooting आदि। प्रमुख कप और ट्रॉफियाँ एम एम दत्ता ट्रॉफी, राष्ट्रीय टीम, नॉर्थ वेल्स कप। फिर आपका भार भारोत्तोलन है। सभी भारोत्तोलन प्रतियोगिता में केवल डिस्क बारबेल्स की मान्यता प्राप्त है। बारबेल्स का आकार स्लीव्स के बाहर बार की कुल लंबाई आपकी दो दशमलव दो मीटर अधिकतम। आंतरिक कॉलर्स के बीच की दूरी की बात करें तो एक दशमलव इकतीस मीटर। बार का व्यास की बात करें तो अट्ठाईस मीटर मिलीमीटर। स्लीवर्स का व्यास आपका पचास मिलीमीटर। बारबेल का वजन बीस किलोग्राम। प्रत्येक कॉलर का वजन पचपन किलोग्राम। सबसे बड़ा बड़े डिस्क का व्यास पैंतालीस सेंटीमीटर। सबसे बड़े डिस्क का वजन पाँच पचास किलोग्राम। डिस्क निम्नलिखित वजनों के रबर या फिर प्लास्टिक कवर से ढके होने चाहिए। पचास किलोग्राम हरा, पच्चीस किलोग्राम लाल, पंद्रह किलोग्राम पीला, दस किलोग्राम उजला, पाँच किलोग्राम उजला, दो दशमलव पाँच किलोग्राम और जीरो दशमलव पाँच किलोग्राम और जीरो दशमलव पच्चीस किलोग्राम। भारोत्तोलक का वर्गीकरण। प्रतियोगिता शुरू होने से दो घंटा पंद्रह मिनट पहले भारोत्तोलक तोलक का वजन किया जाता है। इससे संबंधित अगर हम लोग शब्दों की बात करें तो बारबेल हो गया, bench press, clean curl, deadlift, press snatch, reflect, strength set, lugged arms, two hand two head snatch, two hand clean, two head press be in, deep knees bend, no lift, lift, disc, collar, grip, back support, chalking, bandages और dead lift, platform squat, tie, point, collar, lock, jury belt. पाक नौकायन की बात करें हम लोग तो शब्दावली, इसमें आपका शब्दावली है soling, fin, flying Dutchman, चार सौ सत्तर class, Turangi star, trapeze, malt, boom, battens, forward hand, hel helmsman, rudder, staysail, spanner, jib, hiking step. फिर आपका घुड़दौड़, इससे संबंधित आपके शब्द हैं jockey, punter, steeplechase, stand, paddock, walk over, head we eat, stakes, sweep, सुई, पस्तक, फैल, डिच, हार्ड, लैस। कप तथा ट्रॉफियां हैं blue riband trophy, grand national cup, Derby cup, Breeders cup, Goodwood cup, Preston gold cup, Cheltenham Cheltenham golf cup. संबंधित स्थान है इंड्री और इरसन, इंग्लैंड। घुड़सवारी की बात करें तो बुश, इससे संबंधित शब्द हैं आपके bush and rail, hang, back post and rail, narrow stile, fancy gate, double parallel posts, grand P buisson, hatting, baton relay, fault and out relay, accumulator, derby nations cup area arena, dapple डिपल बार, डबल ऑक्सर। तलवारबाजी की बात करें अगर तब तलवारबाजी शब्दों इससे संबंधित शब्द हैं fire, foil, epee, sabre, bout, attack, parry, riposte, hit, feller, piste, halte, flèche, en garde, allez, allez, press, tie. Polo से अगर बात करें हम लोग पोलो के बारे में तो इसकी मैदान की लंबाई 270 मीटर, मैदान की चौड़ाई 180 मीटर, खिलाड़ियों की संख्या चार होती है पोलो में, याद रखना है आपको, पोलो में खिलाड़ियों की संख्या चार। संबंधित स्थान है हर्लिंघम, इंग्लैंड। इससे संबंधित शब्दों की बात करें तो चक्कर, ball, goal, goal post, hat, hook, interval, polo stick, pony, right of, safety area, goal line, touch line, border, mallet, गोलो, galloping, angle shot, penalty goal, handicap, chukka, polo boards, array एरिसरेल, right of way, free hit. ये आपकी पोलो से संबंधित शब्द हैं। अब कप एवं ट्रॉफी की अगर हम बात करें तो क्लासिक कप हो गया, Raja Hanumant Singh cup, Sudan cup, president cup, Prithvi Singh cup, Raja Radha Mohan cup, Winchester cup, Sanawar cup, royal challenge cup, Sevanti trophy, cavalry cup, Mysore cup, Kalyani cup, Kolanka cup, Trident cup, Cowdray Park gold cup, Ezra cup. अब है आपकी कबड्डी। कबड्डी की बात करें तो उन्नीस सौ बयासी के, के एशियाई खेल में इसे प्रदर्शनी खेल के तौर पर शामिल किया गया कबड्डी को। अब तक दो एशियाई खेल बीजिंग उन्नीस सौ नब्बे और हिरोशिमा उन्नीस सौ चौरानवे में स्वर्ण पदक जीता है भारत ने। ठीक है, बीजिंग आपका चाइना और हिरोशिमा जापान। कबड्डी को भारत में विभिन्न नाम से जाना जाता है। दक्षिण भारत में हुतू हु हुतूतू या फिर चिड्डू गुड्डू। पूर्वी भारत में पुरुषों के लिए हड्डूडू, महिला के लिए टू की टू। उत्तर भारत में कबड्डी कहा जाता है इसे। कबड्डी के मैदान की अगर लंबाई की बात करें तो बारह दशमलव पचास मीटर और कबड्डी के मैदान की चौड़ाई की बात करें तो दस मीटर। महिला तथा पुरुष पचास किलोग्राम से ऊपर के खिलाड़ी के लिए मैदान की लंबाई आपकी ग्यारह मीटर और महिला तथा पुरुष पचास किलोमीटर से नीचे के खिलाड़ियों के लिए मैदान की चौड़ाई आठ मीटर। पिछले, पिछली लाइन से बॉक लाइन की दूरी तीन दशमलव पच्चीस मीटर होती है। कोई लाइन पाँच सेंटीमीटर से ज़्यादा चौड़ी नहीं होनी चाहिए और खिलाड़ियों खिलाड़ियों की संख्या सात होती है। आप याद रखिए, क्या याद, कबड्डी में खिलाड़ियों की संख्या सात होती है। मैच का समय बीस मिनट का दो हाफ, महिला के लिए पंद्रह मिनट और आराम का समय पाँच मिनट दिया जाता है। इससे संबंधित अगर हम लोग शब्दों की बात करें तो लॉबी हो गया, baulk line, march line, cant, raider. Cup की बात करें तो federation cup, pro kabaddi cup, kabaddi विश्व कप। फिर आता है आपका जूडो।
इससे संबंधित शब्दों की अगर हम लोग बात करें तो सियाजो, हतेई, हाजिमे, मेटे, नागेवाजा, कातमीवाजा, एपोन, वाजा अरी, जुडोगी, ने नजा, कावा जुगाके, हिंसोको मेके, ब्रिज। इससे संबंधित शब्दों की बात करें तो रिवोक, रिवोप, ruff, slam little, slam, grand slam, dummy, trump, tricks, vulnerable, no trump, declare, perfect dress, point, life, master card, suit, dealer, finance. ये आपके ब्रिज से संबंधित शब्द हैं। कप और ट्रॉफी की बात करें इससे तो Ramniwas Ruia challenge gold trophy, Holkar trophy, राष्ट्रीय महिला ब्रिज भी। फिर आपके कराटे से अगर शब्दों की बात करें कराटे से संबंधित तो सोबू, सनबोच, हाजिमे, यामो, बजारी, एपोन, तलु जेकेटे, हाजिमे, हंतेई गी, इंकोलैन, कराटी गी, जानसीन, कीकोको, हेलोंग, हेनलोंगलुकु चुई, सनब्रॉन और सिक्काकू। फिर आपका नौकायन है। इससे संबंधित अगर शब्दों की बात करें हम लोग नौकायन तो ने पैडल हो गया, रिगाटा, फेटर, बक, bucket, bow, oars, cow, agrometer, head races, go, sculls, stock, bowman, oarsman, coxed, panthers, rowing, sculling, rowers. संबंधित स्थान की बात करें तो पटनी, मोट लेक, रंगलैंड। कप और ट्रॉफी की बात करें तो अमेरिक American cup, Wellington trophy, Shakti trophy, राष्ट्रीय पुरुष वर्ग में एडमिरल कप भी। फिर आपका आता है water polo. Water polo water polo की शुरुआत अठारह सौ छिहत्तर में एक घटना के फलस्वरूप हुई थी। री ईग क्लब का एक सदस्य बिना इरादे के एक मेडिकल मेडिलिन बॉल को पानी में फेंका, जिससे पीछे दूसरा सदस्य पानी में कूदा और बॉल को वापस पहले के पास फेंका वह फिर दोबारा उसकी तरफ फेंका। सन अठारह सौ उनहत्तर में एक नया विचार आया कि पानी में फुटबॉल खेलने का, जिसे नियम फुटबॉल पर आधारित हो। इसको उन्नत बनाने का श्रेय गिला लगी विलियम विल्सन को जाता है, जिन्होंने इस जिनको इसका फाउंडर कहा जाता है, माना जाता है। 1870 में लंदन स्विमिंग क्लब ने पहला वाटर सॉकर नियम बनाया। पहला ऑफिशियल मैच सन अठारह सौ चौहत्तर में लंदन में कि क्रिस्टल पैलेस में खेला गया था। पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच 1890 में इंग्लैंड और स्कॉटलैंड के बीच खेला गया, जिसमें स्कॉट्स चार जीरो से जीता और पाँच वर्ष बाद इंग्लैंड और आयरलैंड के बीच मैच खेला गया था। ठीक है, फिर आपके अठारह सौ तिरानवे में सी वाटर पोलो सारी यूरोप में खेला जाने लगा। पहले जर्मनी और ऑस्ट्रिया में, उसके बाद हंगरी में। पहला यूरोपियन वाटर पोलो चैंपियनशिप 1926 में बुडापेस्ट में खेला गया था। सन 1950 में अंतर्राष्ट्रीय वाटर पोलो बोर्ड बना। ओलंपिक खेलों में वाटर पोलो सर्वप्रथम सन 1900 में पेरिस ओलंपिक खेल में शामिल किया गया था। इसमें अगर वाटर पोलो के खेल में खिलाड़ियों की संख्या की बात करें तो सात है। कितनी? सात। पुरुष के लिए वाटर पोलो में दो गोलों के बीच की लंबाई 20 से 30 मीटर, चौड़ाई 8 से 20 मीटर, पानी की गहराई एक दशमलव पचास एक दशमलव अस्सी मीटर न्यूनतम। महिला के लिए वाटर पोलो मैदान की लंबाई चौड़ाई सत्रह मीटर, गोल पोस्ट के बीच की दूरी तीन मीटर, गोल पोस्ट बार और पानी की सतह के बीच की दूरी जीरो दशमलव नब्बे जब पानी की गहराई एक दशमलव पचास मीटर या उससे ज़्यादा हो। बाल की बॉल की परिधि जीरो दशमलव अड़सठ से जीरो दशमलव इकहत्तर मीटर, वजन चार सौ से चार सौ पचास ग्राम। कैप का रंग एक टीम उजला और दूसरा गहरा नीला। इस पर दोनों तरफ नंबर लिखा होना चाहिए। खेल का समय सात मिनट के चार हाफ होते हैं। आराम का समय दो हाफ के बीच दो मिनट का दिया जाता है। आपका खो खो एंड अंतिम लाइन की लंबाई सीनियर और जूनियर सोलह मीटर और सब जूनियर में चौदह मीटर। पोस्ट की ऊंचाई 120 से 125 सेंटीमीटर, पोस्ट का व्यास 10 से 11 सेंटीमीटर। सेंट्रल लाइन दो पोस्ट के बीच की दूरी तीस सेंटीमीटर यानी कि तीस मीटर होती है, सॉरी। फ्री जोन पोस्ट के बाहर आयताकार क्षेत्र जो फ्री जोन कहलाता है। सीनियर के लिए 275 सेंटीमीटर लंबा तथा 16 मीटर चौड़ा और जूनियर के लिए आपका 255 मीटर लंबा और 14 मीटर चौड़ा होता है। खो खो फील्ड की सीमा 22 मीटर होती है लंबाई में और 13 मीटर चौड़ाई में होती है, ठीक है। फिर चेजर, वह खिलाड़ी जो बर्फ के अंदर बैठते हैं उसे चेजर चेजर कहते हैं। एक एक्टिव चेजर होता है वह है जो प्रतिद्वंदी टीम के खिलाड़ी को छूने और पकड़ने की कोशिश करता है। रनर, चेजर का प्रतिद्वंदी टीम रनर कहलाता है। रनर वह होता है जो सीमित क्षेत्र में दौड़ते और डिफेंडर कहलाते हैं। खो देना, जब एक एक्टिव अपनी ही टीम अन्य चेजर जो बैठा होता है उसके पीछे से हाथ से छू छूता है तो जोर से खो बोलता है। शोल्डर लाइन, एक काल्पनिक रेखा जो कोर्ट से खिलाड़ी के कंधे के सेंटर से आती है उसे शोल्डर लाइन कहते हैं। रेसेड, जब एक एक्टिव चीजर चेजर जमीन को छूता है तो जिसे वह कवर करता है एक निश्चित दिशा में जाने में तब उसे रेसेड कहा जाता है। लॉबी ग्राउंड, फील्ड के चारों तरफ एक दशमलव पाँच मीटर चौड़ा चौड़ी रेखा को लॉबी कहते हैं। खिलाड़ियों की संख्या बात करें तो नौ और कुल इसमें बारह होती है। खेल का समय चेजर और रनर के रनर के लिए नौ मिनट प्रत्येक के लिए, आराम के लिए पाँच मिनट होता है। सब जूनियर के लिए खेल का समय छः मिनट और आराम के लिए तीन मिनट होता है। फिर आपका जिम्नास्टिक, इसकी शुरुआत 2600 ईसा पूर्व में चीन द्वारा की गई थी। इसमें मात्र तीन चार स्टाइल ही थे, परंतु असली जिम्नास्टिक का जिम्नास्टिक का उदय इतिहास के ग्रीक और रोमन काल में हुआ है। विश्व जिम्नास्टिक की शुरुआत भी ग्रीक से ही हुई है। जिम्नास्टिक के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान जर्मन के जोहान बेसेडो द्वारा सन सत्रह सौ छिहत्तर में जिम्नास्टिक को स्कूल के शारीरिक व्यायाम में व्यायाम में शामिल करके किया गया। इन्हें जिम्नास्टिक का महान ग्रैंडफादर भी कहा जाता है। इनके द्वारा लिखित पुस्तक है जिम्नास्टिक फॉर यूथ को जिम्नास्टिक पर लिखित पहली पुस्तक मानी जाती है। जिम्नास्टिक को 1924 के पेरिस के ओलंपिक खेल में शामिल किया गया। जिम्नास्टिक के प्रकारों की अगर हम लोग बात करें, विभिन्न प्रकार के होते हैं। फ्लोर एक्सरसाइज या बारह इंटू बारह मीटर के फ्लोर स्पेस पर किया जाता है। फ्लोर एक्सरसाइज का समय पचास से सत्तर सेकंड होता है। इसमें तीन टम्बलिंग कनेक्शन होता है तथा एक स्टेप पोर्ट होता है जिसमें शरीर को एक हाथ या एक पैर पर संतुलित करना होता है। पोमेल हॉर्स, इसमें कम से कम दो सीजर एक्सरसाइज हर कलेक्शन में किया जाता है। फ्लाइंग रिंग, इसमें फ्लाइंग करते हुए हाथ और शरीर की सहायता से आकृति एवं एल आकृति आदि बनाना होता है। पैरेलल बार्स, इसमें तीन एक्सरसाइज से ज़्यादा नहीं होता है तथा दो सेकंड का होता है। लकड़ी का बनाव कुछ ऊंचाई पर दो समांतर बॉक्स पर किया जाता है। बॉलिंग वाली वालियू रिंग, इसमें एक ऊंचे बक्से पर हाथ के बल कालाबाजी करते हुए कलाबाजी करते हुए नीचे लैंड करना होता है। हॉरिजॉन्टल बार्स, इसमें एक्सरसाइज का एक भाग डार्सल या फिर अलग्रीप हैंग से होता है। कम से कम एक फ्लाइंग स्विंग दोनों हाथ से होता है तथा साथ छोड़कर तथा हाथ छोड़कर स्विंग के दौरान वार्स को फिर से पकड़ना होता है। शब्दावली की बात करें तो टम्बलिंग हो गया, Indian slub swing swinging, land horse, long horse, Peterwood barbell, एक tumbling, perfect ten, horse vault, asymmetrical bars, landing, beam, kips, hat, needle stand, चागुनियन, चेकरे। इससे संबंधित कप और ट्रॉफियों की बात करें तो चाइना कप हो गया, विश्व जिम्नास्टिक स्पर्धा, यूरोपियन जिम जिम्नास्टिक। फिर है आपकी ओलंपिक खेल, इससे आपके क्वेश्चन अधिक पूछे गए।
प्राचीन ओलंपिक खेल यूनान के ओलंपिया शहर में सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में प्रारंभ हुआ था। पहली बार यह खेल ग्रीक देवता जूस के सम्मान में खेला गया था। ये खेल तब से चार वर्षों में एक बार तीन सौ चौरानवे ईस्वी तक खेले गए। फिर रोम के राजा थियोडोसियस के आदेश के कारण इन खेलों को बंद कर दिया गया। आधुनिक ओलंपिक खेल प्रतियोगिता की प्रारंभ अठारह सौ छियानवे में हुआ। फ्रांस के बेरोन पेडे डी कोबार्डिन के प्रयासों से यूनान के एथेंस शहर में हुआ था अठारह सौ छियानवे से। इसका आयोजन भी प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल पर किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना अठारह सौ चौरानवे में सखोन नामक स्थान पर हुई थी, तो इस समिति को भी याद रखना है। इसका मुख्यालय लुसाने में है, स्विट्जरलैंड में। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ओलंपिक खेलों को संचालित करने वाली संस्था है। इस समिति की एक कार्यकारिणी होती है जिसमें एक अध्यक्ष, तीन उपाध्यक्ष और सात अन्य सदस्य होते हैं। यह संस्था ओलंपिक खेलों का स्थान, नियम, संचालन आदि का निर्धारण करती है। भारतीय ओलंपिक परिषद की स्थापना उन्नीस सौ चौबीस में की गई। सर जे जे टाटा इसके प्रथम अध्यक्ष थे। ठीक है, इसे भी याद रखना, ये भी पूछ सकता है। ओलंपिक अगर ध्वज की बात करें हम लोग तो उन्नीस सौ तेरह में बेरोन पेरे डी कुबार्टिन के सुझाव पर ओलंपिक ध्वज का सृजन किया गया, बनाया गया। जून उन्नीस सौ चौदह में इसका विधिवत उद्घाटन पेरिस में हुआ। इस ध्वज को सर्वप्रथम उन्नीस सौ बाईस के एंटवर्प ओलंपिक में फहराया गया। ध्वज की जो पृष्ठभूमि है ये सफ़ेद है। कैसी है? सफ़ेद। सिल्क के सिल्क के बने ध्वज के मध्य ओलंपिक प्रतीक के रूप में पांच रंगीन चक्र हैं, एक दूसरे से मिले हुए दर्शाए गए हैं, जो विश्व के पांच, पांच महाद्वीपों के प्रतिनिधित्व करने के साथ निष्पक्ष एवं मुक्त स्पर्धा का प्रतीक है। जो आपका ए भी पूछ लेता है कई बार। नीला चक्र है जो यूरोप यूरोप से संबंधित है, जो पीला चक्र है एशिया से संबंधित, जो काला चक्र है अफ्रीका, हरा चक्र ऑस्ट्रेलिया और लाल चक्र उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका से संबंधित है। ठीक है, ओलंपिक के उद्देश्यों की बात करें तो अठारह सौ सत्तावन में फादर डी डॉन डी डॉन द्वारा सिटियस अल्टियस फोर्टियस लेटिन में ओलंपिक के उद्देश्य हैं, जिसका अर्थ है कि तेज, ऊंचा, बलवान। इसको ओलंपिक के उद्देश्य के रूप में पहली बार उन्नीस सौ बीस में एंटवर्प बेल्जियम ओलंपिक खेलों में प्रस्तुत किया गया। ओलंपिक मशाल ओलंपिक मशाल जलाने की प्रथा की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठाईस में एम एम्स्टर्डम ओलंपिक से हुई है। याद रखना, ओलंपिक मशाल की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठाईस से हुई है। सन सन उन्नीस सौ छत्तीस में बर्लिन ओलंपिक खेलों में मशाल के वर्तमान स्वरूप को अपनाया गया। इसी समय से ओलंपिक मशाल का आयोजन स्थल तक लाने का प्रचलन प्रारंभ हुआ है। इस मशाल को खेल शुरू होने से कुछ दिन पूर्व यूनान के ओलंपियों ओलंपिया में हेरा मंदिर के सामने सूर्य की किरणों से प्रज्वलित किया जाता है और यहाँ से आयोजन स्थल तक विभिन्न खिलाड़ियों खिलाड़ियों द्वारा लाई जाती है। इसी मशाल से खेल समारोह विशेष की मशाल प्रज्वलित की जाती है। ओलंपिक पदक ओलंपिक खेलों में विजेता को तीन प्रकार के पदक दिए जाते हैं, स्वर्ण, रजत, कांस्य।
स्वर्ण पदक है जो ये साठ मिलीमीटर वृत्त में तीन मिलीमीटर मोटा होता है। यह नौ बानवे दशमलव पाँच रजत पद परतयुक्त छः ग्राम का सोने का होता है। रजत पदक की बात करें तो ये साठ मिलीमीटर वृत्त में तीन मिलीमीटर मोटा होता है और बानवे दशमलव पाँच प्रतिशत रजत का बना होता है। कांस्य पूरी तरह से कांस्य से बना होता है। स्वर्ण रजत कांस्य पदक क्रमशः प्रथम, द्वितीय और तृतीय स्थान पर आने वाले खिलाड़ियों को मिलाता है। जो प्रथम पर आता है उसे स्वर्ण और जो द्वितीय पर आता है उसे रजत और तृतीय वाले को कांस्य। अगर ओलंपिक के शुभंकर की बात करें हम लोग तो इंसान या जानवर की आकृति वाला शुभंकर मेजबान देश की सांस्कृतिक धरोहर को दर्शाता है। यह सर्वप्रथम उन्नीस सौ अड़सठ से शुरू हुआ है। कब से? उन्नीस सौ अड़सठ से। ये भी आपके देख लीजिए, कुछ बता देता हूँ और बाकी आप देखते रहिएगा। पहला अठारह सौ छियानवे में एथेंस यूनान में, इसमें चौदह देशों ने भाग लिया था। फिर आपका छठवां हुआ था ये उन्नीस सौ सोलह में बर्लिन जर्मनी में, युद्ध के कारण नहीं हुआ था। इसे याद रखिए, ये भी पूछ सकता है कि किस साल सबसे पहले नहीं हुआ था, तो ये होना था उन्नीस सौ सोलह में बर्लिन जर्मनी में, लेकिन युद्ध के कारण आप जानते हैं कि प्रथम विश्व युद्ध हुआ था ना चौदह से अठारह तक, उन्नीस सौ चौदह से अठारह तक, तो इसे रद्द कर दिया गया था। फिर उसके बाद आपका उन्नीस सौ बीस में हुआ एंटवर्प बेल्जियम में, इसमें उनतीस देशों ने भाग लिया। फिर आपका बार उन्नीस सौ चालीस में हुआ टोक्यो जापान में, सॉरी ये भी नहीं हो पाया था क्योंकि उन्नीस सौ चालीस टोक्यो जापान में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान युद्ध के कारण नहीं हुआ था। उन्नीस सौ चवालीस का लंदन ब्रिटेन युद्ध के कारण ये भी नहीं हो पाया था द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान। फिर उन्नीस सौ अड़तालीस में होता है ब्रिटेन में, इसमें आपके उनसठ देशों ने भाग लिया था। फिर आपका उन्नीस सौ अड़सठ की बात करते हैं, इन्हें बात की देखते रहिए। मैक्सिको सिटी मैक्सिको में, पेलोना रेड जगुआर तथा पेलोमा डब में एक सौ बारह देशों ने भाग लिया था इसमें। कितने? एक सौ बारह देशों ने। उसके बाद हम लोग बात करते हैं दो हज़ार सोलह के, ये रियो डी जेनेरो में ब्राज़ील में हुआ था। बेनिसियस दो सौ सात देशों ने भाग लिया था। दो हज़ार बीस का टोक्यो जापान में हुआ होगा। अब देखिए होता है या नहीं, कोरोना वायरस की वजह से जो भी होगा आप अपडेट बने रहिए। पेरिस ओलंपिक उन्नीस सौ चौबीस में पांच छल्लों को ओलंपिक खेलों के प्रतीक चिन्ह के रूप में स्थायी रूप से मान्यता मिली। बाद में ओलंपिक ध्वज इसे बनाकर शांति का रूप दे दिया गया। एक ही ओलंपिक में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीतने वाले व्यक्तियों की बात करें, खिलाड़ियों की, पुरुष वर्ग में याद रखिए सबसे ज़्यादा माइकल फेल्प्स, ये अमेरिका के हैं, पता है आठ स्वर्ण जीते इन्होंने दो हज़ार आठ में तैराकी में, एक ही बार में आठ स्वर्ण। फिर आपके मार्क स्पिट्ज, ये सात इन्होंने अमेरिका के हैं उन्नीस सौ बहत्तर में तैराकी में। छः माइकल फेल्प्स अमेरिका के हैं दो हज़ार चार में तैराकी में। छः विताली सेरवो एकीकृत रूस की थी उन्नीस सौ बानवे में जिम्नास्टिक में। चार मैट बेयोंडी अमेरिका के थे उन्नीस सौ अट्ठासी में तैराकी में।
पाँच बिलिस ली अमेरिका 1920 में निशानेबाजी में। चार माइकल फेल्प्स अमेरिका 2012 में तैराकी में। अब समझिए आपके यहाँ अगर स्वर्ण पदक की सोचिए, अगर रजत पदक भी मिल जाता है तो आप कितने खुश हो जाते हैं। और अमेरिका का एक ही खिलाड़ी एक बार में ही आठ आठ स्वर्ण पदक जीत कर आ रहा है, समझ रहे हैं। महिला वर्ग की बात करें अगर हम लोग तो छः स्वर्ण पदक क्रिस्टन ओटो पूर्वी जर्मनी की थी, उन्नीस सौ अट्ठासी की बात है, तैराकी के क्षेत्र में। चार एकतेरिना जाबो ये रोमानिया की थी, उन्नीस सौ चौरासी में जिम्नास्टिक में। चार कोरिलिना एंडर पूर्वी जर्मनी की थी, उन्नीस सौ छिहत्तर में तैराकी में। चार वे, वेरा कार कासलावास्का चेक गणराज्य की थी, उन्नीस सौ अड़सठ में जिम्नास्टिक में। एग्नेस किलेटी हंगरी की थी, उन्नीस सौ छप्पन में जिम्नास्टिक में। चार लेर, लेरिसा ले, लेटिनिना सोवियत संघ की थी, उन्नीस सौ छप्पन में जिम्नास्टिक में। चार मैसी फ्रैंकलिन अमेरिका की थी, 2012 में तैराकी के क्षेत्र में जीता था इन्होंने। अब भारत के अगर ओलंपिक में हम लोग 26 पदक की बात करें तो रजत पदक देखिए आपका 2016 में रियो डी जेनेरो में हुआ था, बैडमिंटन में पीवी सिंधु ने जीता था। अब सोचिए कि कितनी चर्चा में रही है उस समय, केवल रजत पदक जीता था। वहाँ देख रहे हैं कि छः छः आठ आठ एक ही खिलाड़ी जीत के ले जा रहा है। कांस्य पदक 2016 रियो डी जेनेरो में कुश्ती में साक्षी मलिक ने, साक्षी मलिक ने। रजत पदक 2012 में लंदन में निशानेबाजी Vijay Kumar 25 metre rapid fire pistol में। स्वर्ण पदक देख लेते हैं, बाकी देखते रहिएगा, ठीक है। 2008 में बीजिंग में निशानेबाजी में अभिनव बिंद्रा ने अभिनव बिंद्रा ने जीता था 10 मीटर एयर राइफल्स में, याद रखिए स्वर्ण पदक है ये। फिर आपके स्वर्ण पदक की बात करें तो 1980 में मॉस्को में हॉकी में पुरुष टीम ने जीता था। उसके बाद उन्नीस सौ चौंसठ में स्वर्ण पदक जीता था हॉकी टीम ने पुरुष ने। स्वर्ण उन्नीस सौ छप्पन में जीता मेलबर्न में हॉकी टीम ने पुरुष में, पुरुष टीम ने। फिर उन्नीस सौ बावन में जीता था स्वर्ण पदक हॉकी ने पुरुष टीम ने, यानी कि पुरुष टीम ने कई बार जीत लिया है। उन, उन्नीस सौ अड़तालीस में भी लंदन में हुआ था, उसमें भी हॉकी टीम ने जीता था पुरुष टीम ने। उन्नीस सौ छत्तीस में, उन्नीस सौ बत्तीस में भी जीता है इसमें पुरुष टीम ने। स्वर्ण पदक उन्नीस सौ अट्ठाईस में एम्स्टर्डम हॉकी में पुरुष टीम ने। रजत पदक उन्नीस सौ में पेरिस में हुआ था, दो सौ मीटर दौड़ में नॉर्मन, नॉर्मन पिचर्ड ने जीता था। पिचर्ड एक ब्रिटिश मूल के पहले भारतीय थे जिन्होंने ओलंपिक में भारत की ओर से शिरकत की थी। ओलंपिक में सर्वाधिक पदक जीतने वाले खिलाड़ी पुरुष वर्ग में माइकल फेल्प्स अमेरिका के 2004 से 2012 में, एक देख लीजिए इसे, 2004 से 2012 में 28 पर जीते, जिसमें से स्वर्ण 23 थे, दो रजत और कांस्य तीन। महिला में लेरिसा ले, लेटिनिना।
सोवियत संघ की थी। उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ चौंसठ तक कुल अठारह पदक जीते, जिनमें से नौ स्वर्ण, पाँच रजत, चार कांस्य। रियो डी जेनेरो ओलंपिक में 2016 में सर्वाधिक पदक अमेरिका ने जीते थे, कुल 121 पदक जीते थे, जिनमें से आपके छियालीस स्वर्ण हो गए, सैंतीस रजत और कांस्य अड़तीस। आप समझ रहे हैं, वैसे ही नहीं विकसित देश बोला जाता है, वो विकसित हैं, वहाँ की सोच भी विकसित है। एक रजत एक कांस्य के साथ भारत का स्थान 2016 में ओलंपिक में मंगोलिया के साथ सड़सठवां था। कौन? सड़सठवां। जबकि प्रथम अमेरिका, द्वितीय ग्रेट ब्रिटेन, तीसरा चीन और चतुर्थ रूस। हमारा पड़ोसी भी जो हमारे दो, हमसे दो साल बाद आज़ाद हुआ उन्नीस सौ उनचास में जाकर, और वो भी हमसे आगे निकल चुका है। तो आप अपनी देश की स्थिति जान सकते हैं बेहतर तरीके से। समझ रहे हैं, कहीं ना कहीं तो हमसे भूल होती है, ये तो आपको मानना पड़ेगा। अब आपने देखा है कि उन्नीस सौ सैंतालीस से गरीबी हटा हटाए का हटाने का आंदोलन किया जा रहा है, नारा दिया जा रहा है, अभी तक नहीं हट पाई है। एक तो हमारे देश की जनता भी उतना ही दोषी है जितना नेता है। अब केरल में आप समझ रहे हो, केरल में वीआईपी सुविधा है, स्वास्थ्य में देख लीजिए, शिक्षा में देख लीजिए, महिलाओं की स्थिति देख लीजिए, बहुत बेहतर तरीके से, क्योंकि हम लोगों जैसे वहाँ भक्त नहीं पैदा होते हैं कि हम लोगों ने कांग्रेस को सत्तर साल दिए, उसके बाद हम दूसरी पार्टियों को भी देते रहते हैं। बीजेपी को अब शुरू हो गया, सत्तर साल तक इसे देते रहिए, देश के जो हाल हैं वो बने रहेंगे। तो हमें शिक्षा, दिल्ली का मुझे अच्छा लगा कि देखिए गरीब को क्या चाहिए, शिक्षा मिल जाए, स्वास्थ्य मिल जाए और खाने की यानी कि रोजगार मिल जाए, बस तीन तो मुद्दा है गरीब के। वो गरीब नहीं कहलाएगा अगर आप इसे तीन ये मुद्दे दे देते हैं। लेकिन कहाँ मिलता है, कुछ नहीं मिलता है। विश्व के प्रथम ओलंपिक खेलों के पश्चात राष्ट्रमंडल अथवा राष्ट्रकुल खेल, पुराना नाम है इसका ब्रिटिश एम्पायर खेल समारोह, विश्व का ऐसा दूसरा बड़ा खेल महोत्सव है ये। इस खेल में समारोह का आयोजन पूरा दो ओलंपिक खेलों के मध्य किया जाता है, जिसे ओलंपिक वर्ष कहा जाता है। राष्ट्रमंडल खेलों की शुरुआत 1930 में हैमिल्टन कनाडा में हुई थी। अब तक Australia, Canada, England, New Zealand, Scotland, Wales ने सभी राष्ट्रमंडल खेलों में हिस्सा लिया है। 1934 में लंदन में होने वाले दूसरे राष्ट्रमंडल खेल में भारत ने पहली बार भाग लिया था। वर्तमान में राष्ट्रमंडल देशों की संख्या, सदस्य संख्या चौवन थी, लेकिन खेलों में इकहत्तर टीमों ने हिस्सा लिया था। भारत ने भारत के नई दिल्ली में आयोजित उन्नीसवें राष्ट्रमंडल खेलों में अड़तीस स्वर्ण पदक सहित एक सौ एक पदक जीतकर भारतीय दल दूसरे स्थान पर रहा था।
भारत में आयोजित 3 अक्टूबर 2010 को 19वें राष्ट्रमंडल खेलों का आरंभ हुआ था, याद रखिए। यह खेल 12 दिन तक चलने के बाद 14 अक्टूबर 2010 को समाप्त हो गया। 19वें राष्ट्रमंडल खेलों का डेविड डेक्सन पुरस्कार जमैका की महिला एथलीट ट्रिशिया स्मिथ को गया था। आपको पता है ये पक्षी अभी आवाज़ आ रही होगी आपकी, यार कई बार आवाज़ आती रहती है, क्या कर सकते हैं। यहाँ एक तो पास में मस्जिद की आवाज़ आती रहती होगी, यहाँ एक पास में मस्जिद है उसकी भी आवाज़ आती रहती है, वो पक्षियों की पता नहीं। ये अभी जो पक्षी सुन रहे थे इसकी एक गांव की तरफ ग्रामीण क्षेत्रों क्षेत्रों में देखा जाता था, वो ये कभी पेड़ों पर नहीं बैठता था, पता है, चलता था ज़मीन में। लेकिन पता नहीं प्रकृति कैसी बदलती जा रही है कि ये पेड़ों पर भी बैठने लगा है, पेड़ों पर अंडा अंडे भी देने लगा है, यानी कि मौसम के साथ ये भी बदलने लगा है। अब बात करते हैं राष्ट्रमंडल खेलों की आयोजन तालिका। तो 1930 में हुआ, ये स्थान हो गया, प्रतियोगी देश हो गए, खेलों की संख्या प्रथम स्थान। 1930 में हैमिल्टन कनाडा में 11 देशों ने भाग लिया था, खेलों की संख्या 6 थी, इंग्लैंड में हुआ था, ठीक है। उसके बाद आप देखते रहिए आगे हम लोग चल रहे हैं। 1970 में का देख लेते हैं, एडिनबरा स्कॉटलैंड में, इसमें 42 देशों ने भाग लिया था, 9 खेलों को शामिल ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। उसके बाद 2002 का देखते हैं, मानचेस्टर इंग्लैंड में 72 देशों ने भाग लिया था, 17 खेल ऑस्ट्रेलिया में हुआ था, ऑस्ट्रेलिया इसमें विजयी रहा था, ठीक है, प्रथम स्थान रहा था इसका। फिर आपका 2010 में नई दिल्ली में हुआ था, उन्नीसवा भारत में 71 देशों ने भाग लिया था, 17 टीमें थी, ऑस्ट्रेलिया पहले नंबर पर। 2018 का गोल्ड कोस्ट में ऑस्ट्रेलिया में 71 देश 18 टीमों ने भाग लिया था, ऑस्ट्रेलिया। और 2022 का बर्मिंघम इंग्लैंड में है, याद रखिए इसे, ये पूछा जा सकता है। इन खेलों में जो स्टार लगे हुए दो, इन खेलों में पहली बार स्नूकर को शामिल किया गया था, एक स्टार वाले इन खेलों में पहली बार क्रिकेट को क्रिकेट को शामिल किया गया था। फिर आप सुनते हैं एशियाई खेल, इनकी शुरुआत 4 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को एशियाई खेल का प्रारंभ नई दिल्ली में हुआ था, अपने ही देश में, दिल्ली में। एशियाई खेल संघ में चमकते सूर, सूरज को अपने प्रतीक चिन्ह घोषित किया गया। एशियाई खेलों के में शामिल राष्ट्रमंडल राष्ट्र एवं खेलों की बात करें हम लोग तो उन्नीस सौ इक्यावन में आपका नई दिल्ली में हुआ, इसमें 11 देश थे और 6 खेल शामिल किए गए थे। और उसके बाद देखते रहना आगे, ठीक है। नॉर्वे की बात करें तो उन्नीस सौ बयासी में नई दिल्ली में हुआ था, इसमें 33 देश शामिल थे, 21 खेलों को शामिल किया गया था। उसके बाद 2018 में जकार्ता पेलेम्बांग में हुआ था, इंडोनेशिया में, इसमें 45 देशों ने भाग लिया था, 40 खेल थे। 2022 का हांगझू चीन में हुआ था। इसके बारे में हम लोग करंट में पढ़ भी चुके हैं, 2019 में जो भी करंट अफेयर्स हम लोग पढ़ते हैं, 2018-19 सभी इन्हें देखते आए हुए हैं।
Special video for I S P C S इसमें देख लिया करिएगा, इसमें सब कुछ डला हुआ है। सेफ खेल, वर्ष हो गया, स्थान हो गया, देश हो गया। उन्नीस सौ चौरासी में काठमांडू नेपाल में, उन्नीस सौ सतासी की बात करें तो कोलकाता भारत में हुआ था। उसके बाद उन्नीस सौ पंचानवे में ये मद्रास भारत में हुआ था। उसके बाद दो हज़ार तेरह में दिल्ली में भारत में हुआ था। दो हज़ार सोलह में गुवाहाटी और शिलांग में हुआ था भारत में, और दो हज़ार उन्नीस में काठमांडू नेपाल में। ठीक है, अब आपके विभिन्न देशों के राष्ट्रीय खेल हो गए, ये देश हो गए, राष्ट्रीय खेल हो गए। Australia cricket, Brazil football, Bangladesh kabaddi, Bhutan तीरंदाजी तीरंदाजी, Canada ice hockey, Japan judo, दक्षिण Korea taekwondo, Malaysia badminton, New Zealand rugby, Pakistan hockey. ठीक है, उसके बाद ये है आपका चीन टेबल टेनिस, टेबल टेनिस, संयुक्त राज्य America baseball, England cricket, Bharat hockey, Bharat का याद रखिए hockey, Cuba baseball, France football, hockey Pakistan का भी राष्ट्रीय खेल है। Scotland rugby football, Spain bull fighting, Sri Lanka volleyball, Sweden football, रूस फुटबॉल एवं शतरंज, इंडोनेशिया बैडमिंटन। ठीक है, इसके बाद ये भारत के प्रमुख स्टेडियम हैं, इनसे भी आपके क्वेश्चंस कई बार बन चुके हैं। ये स्टेडियम हो गया, खेल हो गया और स्थान हो गया। वानखेड़े स्टेडियम क्रिकेट मुंबई में है। ब्रेबॉर्न स्टेडियम क्रिकेट ये मुंबई में। नेहरू स्टेडियम चेपक के क्रिकेट से संबंधित है, चेन्नई में। अंबेडकर स्टेडियम फुटबॉल नई दिल्ली में। ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम हॉकी ये आपका नई दिल्ली में। शिवाजी स्टेडियम हॉकी नई दिल्ली में। Buddh international circuit auto racing great Noida में। Indira Gandhi stadium indoor game in Delhi में। Jawaharlal Nehru stadium sports complex Guwahati में। लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम क्रिकेट ये आपका हैदराबाद में। नेहरू स्टेडियम ये आपका क्रिकेट से संबंधित है, इंदौर में है। चिन्नास्वामी स्टेडियम क्रिकेट बेंगलोर में। K D Singh Babu stadium cricket Lucknow में। Moeen ul Haq stadium cricket Patna में। East Bengal ground football Kolkata में है। मोहन बगान ग्राउंड फुटबॉल कोलकाता में। मोहन मोहम्मद स्पोर्टिंग ग्राउंड फुटबॉल कोलकाता में। फिरोज शाह कोटला मैदान क्रिकेट नई दिल्ली। जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम फुटबॉल नई दिल्ली। सरदार वल्लभ भाई पटेल क्रिकेट अहमदाबाद में। कीनन स्टेडियम ए क्रिकेट जमशेदपुर में। बाराबाती स्टेडियम क्रिकेट कटक में। Eden Garden cricket Kolkata. Yuva Bharati stadium Salt Lake stadium football Kolkata. Netaji store indoor stadium indoor game Kolkata में। Green park stadium cricket Kanpur में। Sawai Mansingh stadium cricket Jaipur.
J S C A stadium cricket Ranchi में, Talkatora stadium sports complex Delhi में। याद रखिए, अगर तो आपको लगता है कि स्पीड मेरी ज़्यादा है, तेज़ तेज़ बोल रहा हूँ, तो आप स्पीड भी कम कर सकते हैं, आपके पास सब सुविधा होती है यहाँ। अब विभिन्न खेलों के कोर्ट माप हो गए। क्रिकेट की बात करें तो पिच की लंबाई बीस दशमलव बारह मीटर, चौड़ाई तीन दशमलव जीरो पाँच मीटर। फुटबॉल की बात करें तो लंबाई इसकी एक सौ नौ दशमलव बहत्तर मीटर, चौड़ाई इसकी अड़तालीस दशमलव छिहत्तर मीटर। बैडमिंटन की बात करें तो तेरह दशमलव चौदह मीटर और इंटू दस छः दशमलव जीरो नौ मीटर युगल के लिए। बास्केटबॉल की छब्बीस मीटर इंटू पाँच पंद्रह मीटर। हॉकी की लंबाई आपकी साठ दशमलव छियानवे मीटर, चौड़ाई इसकी पच्चीस दशमलव नब्बे मीटर। कबड्डी की लंबाई बारह दशमलव पाँच मीटर, चौड़ाई दस मीटर। खो खो लंबाई सत्ताईस मीटर, चौड़ाई पंद्रह मीटर। लॉन टेनिस लंबाई तेईस तेईस दशमलव सतहत्तर मीटर, चौड़ाई दस दशमलव संतानवे metre. Tennis tennis table tennis दो दशमलव चौहत्तर मीटर, चौड़ाई एक दशमलव पाँच सौ पच्चीस मीटर। मैराथन दौड़ लंबाई बयालीस दशमलव एक सौ पंचानवे मीटर किलोमीटर सॉरी। वॉलीबॉल इसकी लंबाई अठारह मीटर और चौड़ाई नौ मीटर। ये आपके विश्व के भी कुछ क्रिकेट स्टेडियम दिए गए हैं। स्टेडियम हो गया, स्थान हो गया। Sydney cricket ground, Western Australia cricket sorry Sydney cricket ground ये आपका सिडनी ऑस्ट्रेलिया में है। ये आपका नीचे Western Australia cricket association stadium WACA Perth Australia में। Melbourne Melbourne cricket ground Melbourne Australia. Adelaide Oval Adelaide Australia. Lord's London England. Brisbane cricket ground Brisbane Australia. The Oval cricket ground Kennington England London England में। Kensington Oval Bridgetown West Indies. Queens Park Oval Port of Spain West Indies. Sher e Bangla stadium Dhaka Bangladesh. बाज Bagh e Jinnah Lawrence Garden Lahore Pakistan. Harare sports club Harare Zimbabwe. Super Sport Park Centurion South Africa. Old Trafford Manchester England. Trent Bridge Nagin Nottingham England. Saint George George Park Port Elizabeth दक्षिण अफ्रीका में। हेडिंगले ये आपका Leeds England. Paikiasothy Saravanamuttu stadium Colombo Sri Lanka. Sinhali sports club ground ये कोलंबो श्रीलंका।
R Premadasa stadium Colombo Sri Lanka, national stadium Karachi Pakistan, Jinnah stadium Sialkot Pakistan, Gaddafi stadium Lahore Pakistan, Iqbal stadium Iqbal stadium Faisalabad Pakistan, Westpac stadium Wellington New Zealand, Eden Park Auckland New Zealand, Seddon Park Hamilton New Zealand, New Wanderers Johannesburg दक्षिण अफ्रीका, शारजाह जाह क्रिकेट शारजाह संयुक्त राज्य अमीरात, शारजाह क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम। फिर आपका Dubai internal international cricket stadium Dubai UAE, Sheikh Zayed cricket stadium Abu Dhabi UAE, Sabina Park Kingston Jamaica West Indies. तो यहाँ चलकर आपका पूरा किरण सामान्य ज्ञान बुक्स कंप्लीट होती है। अब देखिए पढ़ना आपको पड़ेगा, इतना पढ़ लीजिए। अगर सामान्य ज्ञान से क्वेश्चन कोई गलत होता है तो सबका गलत होगा, आपका ही गलत नहीं होगा। इतना पढ़ना है आपको, बाकी छोड़िए। आप SSC Bank Railway की तैयारी कर रहे हैं तो 25 क्वेश्चन आते हैं तो उसमें से 25 कोई सॉल्व नहीं कर पाता है, 20 सॉल्व कर लिए बहुत बड़ी बात होती है। तो मुझे लगता है आप अच्छे से पढ़ेंगे तो आप अच्छे से सॉल्व करने की स्थिति में होंगे। अब बचे आपकी हज़ार हज़ार क्वेश्चंस के करीब मैं कंप्लीट करवा दूंगा कुछ टाइम बाद, ठीक है। अच्छे से पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए, हो जाएगा सिलेक्शन, टेंशन मत लिया करिएगा। अगर आप पढ़ते हैं तो आपकी मेहनत काम आएगी, कोई नहीं रोक पाएगा आपको सफल होने में। ऑल the best, ठीक है।